हेलो बच्चों, क्या हाल है भाई सब लोगों का। आ, ये जो आ, हम लोगों ने एक छोटा सा आ, प्रयास तुम लोगों के लिए किया है कि आ, कुछ कुछ चैप्टर्स के आ, हम लोग आ, आ, कुछ छोटे छोटे पॉइंट्स जो हैं, जो मेन पॉइंट्स हैं जो उस चैप्टर में बच्चों को याद रखने चाहिए, जो कि JEE पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिस पर आ, हर साल सवाल आ, किसी ना किसी फॉर्म में पूछा जाता है। आ, तो हम लोगों ने कोशिश की है कि इस बार जो है वो कुछ टॉपिक्स हर चैप्टर के कुछ ऐसे लिए जाएं जो बच्चों को रिकॉल करा दिए जाएं। मतलब समझ रहे हैं आप, ये पढ़ाने का टाइम तो नहीं है, ऑब्वियस है कि कम टाइम पर अगर हम उसको रिकॉल कराने की कोशिश कर रहे हैं तो आपको थोड़ा सा आप चीज़ों पहले से भी पता है, हम उसको सिर्फ रिकॉल कराना चाह रहे हैं और ये कह के रिकॉल कराना चाह रहे हैं कि ये इंपॉर्टेंट है और इस पर आने के चांसेस, सवालों के आने के चांसेस सबसे ज्यादा है। तो इसलिए सब लोग इस चीज को थोड़ा सा ध्यान से सुने और चीजों को अपने हिसाब से रिवाइज करने की कोशिश करें। तमाम चैप्टर्स के लिए तुम्हें ये माइंड मैप्स दिए जाएंगे और इनको जितना आसानी से, जितना तरीके से तुम इनको अपने हिसाब से समझोगे, इनको रिवाइज करोगे, तुम्हारे लिए उस चैप्टर को समझना या उस चैप्टर को रिकॉल कर पाना उतना ही ज्यादा आसान हो जाएगा। तो जो मुझे लग रहा है वो ये है कि जो हमारा पहला चैप्टर है, तुम सब जानते हो, बड़ा बेसिक सा मेन चैप्टर है जिसको आप देखते होंगे पूरी केमिस्ट्री में चारों तरफ घूमता रहता है। तो अगर मैं सबसे पहले इसी चैप्टर के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन करूं तो मुझे लगता है mole concept में हमें जो मेनली उन पॉइंट्स को जिन पर JEE लेवल पर सबसे ज्यादा सवाल बन रहे हैं या बनते हैं, अगर मैं उनको डिस्कस करना चाहूं तो मुझे जो समझ में आ रहा है ये चार पांच टॉपिक्स हैं जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की कैटेगरी में आते हैं, हमें इनको जरूर से एक बार समझ लेना चाहिए। देखो ये वाई मैप का जो टॉपिक हमने बात किया, ये वाई मैप तो समझो बात को, ये तो एक एक ऐसी चीज है जिसको मैंने अपना नाम दे दिया सपोज कि सर एक वाई मैप, हो सकता है कुछ लोग ना समझ रहे हो कि वाई मैप क्या होता है, ये कुछ नहीं होता है। मैं अभी इस, इस मैप के थ्रू तुम्हें यह बताऊंगा कि किस तरह की पहली कैटेगरी के सवाल JEE हमसे पूछता है। फर्स्ट कैटेगरी, जो पहली कैटेगरी है JEE की, वो कौन सी कैटेगरी है जो इस वाई मैप को यूज करके सॉल्व की जाती है और इस वाई मैप का बहुत ज्यादा यूज आपको देखने को मिलता है। जब इसको थोड़ा सा डिस्कस करके इसके बारे में कुछ बातें कर लेंगे तो हम सेकंड कैलकुलेशंस, सेकंड टॉपिक पर आएंगे, एंड that is आप उसी वाई मैप को यूज करके आप प्रोटॉन्स के कैलकुलेशंस, न्यूट्रॉन्स के कैलकुलेशंस, न्यूक्लियॉन्स के कैलकुलेशंस, वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स के कैलकुलेशंस, इलेक्ट्रॉन्स के कैलकुलेशंस, जो भी सैंपल के अंदर हमसे पिछले कई सालों तक पूछे गए हैं वो या आगे भी पूछे जा सकते हैं, उससे रिलेटेड कुछ बातें डिस्कस करेंगे। जब ये भी हो जाएगा तो उसके बाद हम कुछ परसेंटेज कैलकुलेशंस की बात करेंगे। मुझे लगता है ये भी परसेंटेज कैलकुलेशन वाला पोर्शन भी मुझे लगता है ये इंपॉर्टेंट पोर्शन है जिस पर हर साल JEE में बहुत ज्यादा सवाल बनते हैं। इनफैक्ट हमने तो ये ऑब्जर्व किया कि आप JEE इसको ऑर्गेनिक के सवालों के साथ या इनऑर्गेनिक के सवालों के साथ भी मिक्स करके कुछ सवाल बनाने लगा। तो इसका मतलब ये हुआ सर ये परसेंटेज कैलकुलेशंस के इंपॉर्टेंट होंगे। And that is the next topic is actually mole concept and that is quantitative analysis of a chemical reaction. तो आप किसी भी केमिकल रिएक्शन की क्वांटिटेटिव एनालिसिस से रिलेट करेंगे चीजों को जिसमें एक्सेस रिएजेंट या लिमिटिंग रिएजेंट की बातें होंगी और प्रोडक्ट की एनालिसिस या एक्सेस रिएजेंट कितना बच गया, इस तरह की कुछ एनालिसिस करने को देखने को मिलेंगी।
और उसके बाद जो काफी इंपॉर्टेंट पोर्शन इस चैप्टर का मुझे लगता है and that is concentration terms, जिसमें तमाम कंसंट्रेशन टर्म्स हमें डिस्कस कर लेने चाहिए फटाफट और उनके इंटर कन्वर्जन्स के ऊपर भी चीजों को एक बार, अ, समझ लेना चाहिए कि किसी एक कंसंट्रेशन टर्म को किसी दूसरे कंसंट्रेशन टर्म के साथ लिंक कैसे करेंगे, जो कि फिर एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अ, JEE में पूछे जाने वाला। तो मेरे हिसाब से हम लोग, अ, इसी को थोड़ा सा, अ, आगे बढ़ाते हैं और सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। और ये जो पहला टॉपिक कहने के लिए, अ, बनाया गया है जिसको आप वाई मैप कह रहे हैं, मैं बता दूं ये वाई मैप मैंने क्या नाम सोच के तुम्हें दिया है। ये वाई मैप कुछ खास नहीं है, ये सिर्फ एक ऐसा, अ, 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 चीज है जिसमें आपने किसी भी एक मोल को, यानी किसी भी एक सब्सटेंस के जो मोल्स हैं आपको, इन मोल्स को आप अलग-अलग चीजों में कन्वर्ट कर सकते हैं, यानी मोल से कुछ और या कुछ और से मोल्स निकालने का तरीका। और तुम सब जानते हो, मैं फटाक से इसको रिवाइज कर रहा हूं। अगर मान लीजिए मोल, मुझे मोल से, आ, पार्टिकल्स कैलकुलेट करने हो या एंटिटीज कैलकुलेट करनी हो तो कैसे कैलकुलेट करेंगे? अगर मोल से पार्टिकल्स तक जाना हो तो आपको अवागाड्रो नंबर से मल्टीप्लाई करना पड़ता है, और अगर आपको उस सैंपल की एंटिटीज से मोल्स निकालने हो तो आपको अवागाड्रो नंबर से डिवाइड करना पड़ता है। इसी तरह से अगर आपको मोल से उस सैंपल के मास तक पहुंचना हो तो मोल से मास तक जहां जाने के लिए आपको, अगर वो सैंपल एटॉमिक सैंपल है तो एटॉमिक वेट से मल्टीप्लाई करना पड़ता है, और अगर वो मॉलिक्यूलर सैंपल है तो मॉलिक्यूलर वेट से मल्टीप्लाई करना पड़ता है। और यही काम आपको उल्टा भी करना पड़ेगा। अगर आपको मास से मोल्स निकालने हैं तो अगर वो एटम्स का मास दिया है तो एटॉमिक वेट से डिवाइड करना पड़ेगा, और अगर वो मॉलिक्यूल्स का मास दिया है तो मॉलिक्यूलर वेट से डिवाइड करना पड़ेगा। तीसरी बात आती है कि अगर आपको किसी भी गैस का, समझिए किसी भी गैस के एसटीपी पर मोल्स दे रखे हैं या किसी भी गैस के जो मोल्स दे रखे हैं और आप उस गैस का एसटीपी पर वॉल्यूम निकालना चाहते हैं, तो उस केस में आपको यहां से यहां आने के लिए this is volume of gas at STP. तो अगर आपको गैस का वॉल्यूम एसटीपी पे चाहिए तो आपको 22.4 लीटर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, और यही काम अगर आप उल्टा करना चाहते हैं तो आपको 22.4 लीटर से डिवाइड करना पड़ेगा। ये डायग्राम मैंने क्योंकि वाई जैसा बनाया है इसलिए मैंने इसका नाम वाई मैप रखा है। आप इसको, अ, टी जैसा बनाते तो इसे टी मैप बोल देते, इसका मैप वैप से कोई लेना देना नहीं है। दिस इज द बेसिक चीज जो इस पूरे mole concept में चारों तरफ घूमती है कि आप किसी भी एक टर्म को किसी दूसरे टर्म में कन्वर्ट कैसे करते हैं। अगर मुझे किसी भी सैंपल का मास गिवन हो तो मैं पार्टिकल्स कैसे निकालता हूं, एसटीपी पर गैस का वॉल्यूम कैसे निकालता हूं। आप किसी भी इंटर कन्वर्जन को करना चाहें उसके लिए ये सिंपल सा कन्वर्जन जो चार्ट तुम्हें दिया गया है वो चार्ट तुम्हारे लिए इंपॉर्टेंट। मेरे ख्याल से सारे बच्चे इस बात को एग्री भी करेंगे कि सर इसका इस्तेमाल बहुत ज्यादा देखने को मिलता है। आपको सैंपल का मास दिया जाएगा, सर मोल निकालने हैं, नंबर ऑफ पार्टिकल्स निकालने हैं, नंबर ऑफ एटम्स निकालने हैं, न्यूक्लियॉन्स, प्रोटॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स, न जाने क्या क्या निकालना है। सर बहुत ज्यादा इसका इस्तेमाल पड़ता है, इसलिए मुझे ये बिल्कुल रटा होना चाहिए। कोई सोते सोते भी हिला के पूछे कि भैया ये बताओ अगर मैं पार्टिकल्स को एसटीपी पर गैस के वॉल्यूम से रिलेट करूं तो कैसे करूंगा, तो आप बताइएगा उस गैस के पार्टिकल्स को अवागाड्रो नंबर से डिवाइड करके पहले आप उस गैस के मोल्स निकाल के लाइएगा, फिर उस गैस के मोल्स को एसटीपी पर अगर वॉल्यूम में कन्वर्ट करना चाहें तो 22.4 लीटर से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, आपको उस गैस का एसटीपी पर वॉल्यूम मिल जाएगा। यानी मेरे कहने का मतलब है कि आप किसी भी एक चीज को दूसरी चीज में अगर कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आपको इस चीज का सहारा लेना पड़ता है। इसको वाई में आप समझे ना समझे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन ये कन्वर्जन्स बहुत क्लियर है जो याद होने चाहिए। क्लियर है ये? चलिए अब मैं जरा इसी कन्वर्जन से रिलेटेड एक दो फटाफट बातें करता हूं। जैसे मान लीजिए ये वो पहली कैटेगरी है जो JEE में सबसे ज्यादा सवाल बनाती है, इसमें कोई शक नहीं है कि इस कैटेगरी पर JEE पहले बहुत ज्यादा सवाल बना चुका है। तो मैं अगर इस कैटेगरी के सवालों की बात करूं जिसमें आप इस फर्स्ट कैटेगरी जो हमें हमें तैयार करनी चाहिए इस माइंड मैप mind map के अंदर कि इस तरह के सवालों को डील कैसे करना है, उसको एक बार फटाक से क्विक रिवीजन उसका जरूर होना चाहिए। और वो पहला यही है कि हमारे पास अगर कोई सैंपल हो तो उस सैंपल की हमें छोटी मोटी एनालिसिस करने के लिए बोली जा सकती है। तो उस सैंपल के कितने एटम्स हैं, उस सैंपल में कितने मॉलिक्यूल्स हैं, उसमें प्रोटॉन्स, न्यूट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स के कैलकुलेशंस या फिर उसमें न्यूक्लियॉन्स के कैलकुलेशंस या फिर वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स के कैलकुलेशंस, ये वो पहली कैटेगरी आती है JEE की जिसमें आप किसी सैंपल के एनालिसिस के बारे में बात करते हैं। तो जैसे ये आपके सामने एक बड़ा छोटा सा सवाल है, find out the total number of atoms present in 46 gram of sodium. अब आप समझिए जरा, अगर मैं इसको वाई में आपसे लिंक करूं तो क्या आपको नहीं लगता कि आपको मास दे रखा है इस एटम का? This is the mass of atoms, mass of atoms. और मैंने अभी भी बताया था कि अगर आपको सैंपल का मास पता हो तो आप सबसे पहले सैंपल के मोल्स कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इसमें सोचने की जरूरत नहीं सर, ये सब बड़े आसान आसान सी बातें कर रहे हैं। मोल्स ऑफ सोडियम एटम्स अगर आप निकालना चाहते हैं तो फटाफट निकाल लीजिए। मोल्स निकालने के लिए सैंपल के मास को आप सोडियम के atomic weight, gram atomic weight से डिवाइड कर दीजिएगा, एंड दैट इज 23 ग्राम। तो आपको फटाफट क्या मिल जाएंगे? दो मोल मिल जाएंगे। और सर जैसे ही आपको दो मिल, मोल मिलेंगे तो अगर आपको number of sodium atoms calculate करने हो तो पार्टिकल्स निकालने के लिए, मोल से पार्टिकल जाने के लिए आपको अवागाड्रो नंबर से मल्टीप्लाई करना पड़ता है। आप इसको सॉल्व कर लीजिएगा, जो आंसर आए उसे टिक कर दीजिएगा, बात खत्म। This is the number of atoms in this sample. आसान है, बिल्कुल सीधा है, लेकिन तमाम जगहों पर यूज होता है, इसलिए हमें इस बात का ध्यान देना चाहिए। और दूसरा यह भी है कि अगर आप, आप, आप सोडियम के इस पूरे सैंपल में नंबर ऑफ एटम्स कैलकुलेट करना चाहते हैं तो आप मोल्स न निकालकर सोडियम के एक एटम से भी डिवाइड कर सकते हैं। मतलब सुनो ना, मेरे, मेरे कहने का मतलब क्या है, मतलब मेरे कहने का मतलब है कि अगर मान लीजिए ये मेरा मेथड वन, इसको मैं मेथड वन ले लेता हूं, सपोज दिस इज मेथड वन, ठीक। तो और मैं दूसरा मेथड ऐसे ही बेवकूफ बनाने के लिए एक दूसरा मेथड और लिख देता हूं। चलिए, दूसरा मेथड यह है कि कोई मुझसे यह कहे कि यार ये क्या टाइम पास कर रहे हो, तुमसे मोल निकालने के लिए किसने कहे थे? मैंने कहा किसी ने नहीं। तो कह रहा तुम अजीब बेवकूफ आदमी हो, तुमने मोल क्यों निकाले? मोल के बाद, अरे हमने कहा यही तरीका होता है, जब सैंपल का वेट दिया जाए तो पहले मोल निकाले जाते हैं और मोल निकालने के बाद नंबर ऑफ पार्टिकल्स कैलकुलेट किए जाते हैं अवागाड्रो नंबर से मल्टीप्लाई कर। वो कह रहा तुम बेवकूफ, पता नहीं तुम्हें किसने बता दिया ये बात। अरे भाई जब तुम्हें सैंपल का वेट दे रखा है तो आप सीधे सीधे नंबर ऑफ पार्टिकल्स निकाल लीजिए, इसमें मोल कहां बीच में घुस गया। मैंने कहा कैसे? कह रहा अजीब आदमी हो तुम, ये बताओ अगर मैं तुमसे ये कहूं कि मेरे पास एक सौ किलो का बक्सा है और उस सौ किलो के बक्से में एक एक किलो के एप्पल्स पड़े हैं, बताइए कितने एप्पल्स पड़े हैं?
तो क्या करते हो? मैंने कहा यार 100 किलो के वेट में एक एप्पल के वेट से डिवाइड कर देते हैं, आपको नंबर ऑफ एप्पल्स मिल जाते हैं, यानी 100 KG divided by 1 KG, so total number of apples in that box should be 100। वो कह रहा है ये डायरेक्ट हुआ ना, सैंपल के वेट से आपने नंबर ऑफ एप्पल्स कैलकुलेट कर लिए ना। हमने कहा, तो कह रहा है यहां नहीं कर सकते थे क्या, तुम्हें सैंपल का वेट नहीं दे रखा है? मैंने कहा दे रखा है। कह रहा है तुम्हारे अंदर जो एप्पल्स पड़े तुम्हें उसका वेट नहीं पता है? मैंने कहा पता है। तो कह रहा डिवाइड करके निकाल लेते। अब जरा समझना बात को, थोड़ा सा टेक्निकल है। क्या सैंपल का जो वेट है वो क्या दे रखा है? सब नंबर ऑफ सोडियम एटम्स, देखो मैं डायरेक्ट निकाल रहा हूं, number of sodium atoms is equal to weight of sample divided by weight of one sodium atom. जरा समझना बात को, वेट ऑफ सैंपल कितना है? 46 ग्राम, और एक सोडियम एटम का जो वेट होता है वो 23 ग्राम नहीं होता, this is gram atomic weight, molar weight, एक मोल का वेट, एक सोडियम एटम का वेट 23 यू होता है, so it will be divided by 23 U. समझो बात, यानी पूरे सैंपल के वेट को एक सोडियम के वेट से डिवाइड करके भी आप number of samples, number of apples calculate कर सकते थे। इसमें मोल कहीं नहीं है और आंसर सेम निकल के आएगा। कैसे सर? इसमें सिर्फ एक फर्क है कि ऊपर ग्राम है, नीचे यू है। सर बात बराबरी की नहीं है, नीचे वाले यू को ग्राम में कन्वर्ट कर लेना चाहिए, और जैसे ही नीचे वाले यू को आप ग्राम में कन्वर्ट करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि नंबर ऑफ सोडियम एटम्स अगर आप निकालना चाहते हैं तो they will be equal to 46 gram divided by 23 U. Gram को यू में कन्वर्ट करें तो it will be 23 into 1.66 into 10 raise power minus 24 gram. Sir 23 से 46 2, ग्राम से gram cancel, it will be 2 upon 1.66 into 10 raise power minus 24 and it will be 2 Na. ये वही आंसर है जो अभी आपने निकाला, सेम, बिकॉज हमें जो याद रखना था वो सिर्फ ये, और मैं यही एक बात तुम्हें बताना भी चाह रहा था कि अगर आप इस बात को याद करते हैं तो सही है। 1 U is 10 raise power 1.66 into 10 raise power minus 24 gram and 1 upon 1.66 into 10 raise power minus 24 is actually 6.022 into 10 raise power 23, जिसको अवागाड्रोज नंबर कहा जाता है। यानी इस सवाल के दो तरीके हो गए। क्या तरीके हो गए सर? पहला तरीका तो ये हो गया कि अगर आपको नंबर ऑफ एटम्स कैलकुलेट करने हैं तो आप पहले मोल निकाल लीजिएगा, मोल के बाद पार्टिकल्स निकाल लीजिएगा अवागाड्रो नंबर से मल्टीप्लाई करके, ठीक है। दूसरा तरीका क्या है? सीधे सीधे एक आदमी के वेट से डिवाइड कर दीजिए, बात खत्म करिए, खत्म हो गया। यानी आप सीधे सीधे अगर एक आदमी के वेट से डिवाइड कर दें तो भी आप, लेकिन जो समझदार है उसको बताना क्या चाह रहा हूं मैं कि एक आदमी का वेट अलग है और एक मोल आदमियों का वेट अलग है। एक मोल सोडियम का वेट 23 ग्राम हो सकता है, लेकिन एक सोडियम का वेट जो दिखाई भी नहीं देता उसका वेट 23 ग्राम नहीं होता, उसका वेट 23 यू होता है। और 23 यू को ग्राम में कन्वर्ट करना, उसके लिए 1 यू को 1.66 into ten raise power minus twenty gram के बराबर होता है, मल्टीप्लाई करना पड़ता है। समझिए बात।
क्लियर है? यानी मैं कुछ खास बात नहीं बता रहा हूं, मैं सिर्फ तुम्हें इतना बताना चाह रहा हूं कि अब मेथड वन बोलो चाहे मेथड टू बोलो, आपका जैसा दिल करे आप वैसे करिए। वैसे अब बिल्कुल क्लियर है, तुम सब इस बारे में जरूर एक बार सोचना कि कब ज्यादा अच्छा है कि ऊपर वाले मेथड से सवाल लगाया जाए और कब ज्यादा अच्छा है नीचे वाले मेथड से सवाल लगाया जाए। आप समझिए, मैं तुम्हें एक हिंट दे देता हूं, इसी सैंपल का वेट 46 ग्राम, ठीक, तो ज्यादा अच्छा है तुमने ऊपर वाला मेथड यूज किया। क्यों सर? खड़ाक से मोल आएंगे, एनए लगा दीजिए, आंसर आ जाए। सर नीचे वाले मेथड में क्या ड्रामा कर रहे हैं, पहले यू लिखेंगे, यू के बाद सर इसको अवागाड्रो, समझ रहे, यू को ग्राम में कन्वर्ट करेंगे, फिर उसके बाद अपने आप सोचेंगे कि अवागाड्रो नंबर के बराबर होता है क्या, इतना लंबा क्या है सर। लेकिन अगर यही सैंपल का वेट 46 ग्राम की जगह 46 यू दिया जाता और तब तुमसे सोडियम एटम पूछे जाते तो कितना आसान होता सर। 46 यू को सीधे 23 यू से डिवाइड कर दीजिए, 2 एटम आ गए, 2 एटम। अब आप ऊपर वाले मेथड से करेंगे तो बैंड बच जाएगी। कैसे? 46 यू डिवाइडेड बाय 23 ग्राम। अब आप ऊपर वाले यू को फिर से ग्राम में कन्वर्ट करना पड़ेगा, फिर खराब हो गया साहब। समझो मेरे बात को क्या कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं, if the weight of the sample is given in gram and you need to calculate the number of particles, so it is better to convert it into moles and then Avogadro number से मल्टीप्लाई करके पार्टिकल्स। यानी if the sample is in moles, uh, weight, uh, is in gram, in that case mole और उसके बाद पार्टिकल्स अच्छा है। लेकिन अगर सैंपल का वेट you में गिवन है तो आप डायरेक्ट उस पार्टिकल के यू वाले वेट से डिवाइड करके directly number of particles calculate कर सकते हैं, इसका मोल से कोई लेना देना नहीं। समझिए मेरी बात, मेरी बात सब लोग समझ रहे हैं क्या कह रहा हूं? तो मैं इस पहले सवाल से तुम्हें यह बताना चाह रहा था कि हमारे पास अगर सैंपल का वेट ग्राम में गिवन होता है तो नंबर ऑफ एंटिटीज कैलकुलेट करने के लिए मोल्स निकालकर एवोगैड्रो नंबर का सहारा लेना चाहिए। लेकिन अगर मुझे सैंपल का वेट यू में गिवन है तो और आपको एंटिटीज निकालनी है तो आप सीधे सीधे एक एंटिटी के वेट से डिवाइड कर दीजिएगा और एक एंटिटी का वेट यू में होता है, ग्राम में नहीं होता। तो ऊपर भी यू है, नीचे भी यू है, मस्त आपका डायरेक्ट आंसर आ जाएगा, कोई झंझट ही नहीं होगा। क्लियर है? चलिए और आगे बढ़ते हैं। ये भी एक अच्छा सवाल लग रहा है, determine the number of valence electrons in four. ये भी वही कहानी है, आपको वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स कैलकुलेट करने हैं एक ऐसे सैंपल में जिसका, जिसका वेट, uh, दिस इज एजाइड आयन, ये जो मैंने यहां लिखा है इसे एजाइड आयन कहा जाता है, दिस इज एजाइड आयन। तो अगर मैं एजाइड आयन की बात करूं तो इस एजाइड आयन में number of, uh, valence electrons calculate करने हैं। तरीका आसान है, ग्राम में सैंपल दे रखा है तो सबसे पहले नंबर ऑफ एजाइड आयंस कितने हैं वो निकाल लेते हैं। एजाइड आयंस का मतलब है N थ्री माइनस, कितने होंगे sir? Weight of the sample divided by 1 azide ion का weight, and 1 azide ion is nitrogen 14 into 3, 42 grams. तो सर ये दिख रहा है this is 0.1 mole, and if 0.1 mole so number of azide ion कितने होंगे? आ, ये पहले यहां मोल्स निकाले हमने, तो यहां पर नंबर ऑफ मोल्स ले लेते हैं, number of moles of azide ion. और नंबर ऑफ एजाइड आयन अगर आप निकालना चाहते हैं तो कितने होंगे? नंबर ऑफ एजाइड आयंस होंगे moles, that is 0.1 into Na, या एजाइड आयन। अब फिर वही है सर, वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स निकालने तो कैसे निकालें सर? एक आदमी के पैर पे जाके बैठ जाइए, पता चल जाएगा। तो जब नंबर ऑफ एजाइड आयन पता चल गए तो valence electrons in one azide ion कितने होते हैं? Valence electrons In one azide ion, एक एजाइड में निकाल लेते हैं। कैसे निकल के आएंगे सर? देखिए नाइट्रोजन तीन है, नाइट्रोजन एक नाइट्रोजन में पांच वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। Nitrogen is two comma five, so the outer shell electrons they are valence electron, not total electrons. हमें कौन से इलेक्ट्रॉन्स निकालने हैं? हमें वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स निकालने हैं, और वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स मतलब आउटर शेल के इलेक्ट्रॉन्स। तो नाइट्रोजन का जो कॉन्फ़िगरेशन है वो टू कॉमा फाइव है, so the outer shell electrons they will be five. So in one nitrogen you have five valence electron, and since you have three valence nitrogen atom, so you have fifteen valence electrons. ठीक, लेकिन सर एक नेगेटिव चार्ज भी तो है, यानी ये वो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है जो बाहर से आया है। अरे सर बाहर से आने वाला भी तो बाहर ही आएगा, अंदर थोड़ा ना घुस जाएगा। इसका मतलब ये हुआ इसको भी वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स की कैटेगरी में डालना चाहिए। इसका मतलब टोटल एन थ्री माइनस में कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे वैलेंस जो आउटर शेल में है सर, एक तो पांच इंटू तीन पंद्रह और पंद्रह और एक सोलह, यानी कहने का मतलब ये हुआ कि नाइट्रोजन के पास, एक नाइट्रोजन के पास सिक्सटीन वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए, और वो सिक्सटीन किस वजह से, पांच प्लस पांच प्लस पांच प्लस जो बाहर से आया, ये आपका सिक्सटीन हो गया। यानी अगर total valence electrons in one azide is this, so the total valence electrons कितने होंगे? टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स आ गए, टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स आ गए एक आदमी में सोलह और आदमी हुए point one N A. So the answer is one point six N A total valence electrons. मुझे आसान लग रहा है, एक बार कैलकुलेशन वगैरह जरूर देख लेना, कहीं ऐसा ना हो जल्दबाजी में कुछ गलती की हो। तो ये आपने सबसे पहले moles of azide ions calculate किए, मोल्स ऑफ एजाइड आयन निकालने के लिए आपने एजाइड के एटॉमिक मॉलिक्यूलर वेट से डिवाइड कर दिया, एंड दैट इज, uh, forty two. तो आपने पॉइंट वन मोल्स, uh, एजाइड आयन के निकल आए, और उसको अगर नंबर ऑफ एजाइड आयन में कन्वर्ट करेंगे तो पॉइंट वन एन आ जाएंगे, ठीक। और फिर आपको नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स निकालने हैं, तो एक एजाइड के पैरों में जाके बैठ जाइए, पूछते रहिए। तो एक एजाइड क्या बोलेगा, बस ये ध्यान रखना, जल्दबाजी में गलती मत करना, टोटल इलेक्ट्रॉन्स नहीं वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स निकालने हैं। तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स निकालने के लिए आउटर इलेक्ट्रॉन्स को गिना जाता है, तो two comma five, that means one nitrogen has five valence electrons, so three nitrogen has fifteen valence electrons with one extra, क्योंकि एक निगेटिव चार्ज है, इलेक्ट्रॉन बाहर से आया होगा, यानी कुल मिला के एक आदमी पे सोलह है, सोलह से मल्टीप्लाई करके वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स टोटल निकाले जा सकते हैं। चलिए और आगे बढ़ते हैं। अब मैं सेकंड पार्ट पे आना चाह रहा हूं, दैट इज परसेंटेज कैलकुलेशन। समझिए ये भी एक सेकंड पोर्शन mole concept का जिस पर सबसे ज्यादा कैटेगरी, सबसे ज्यादा सवाल बनाए जाते हैं। और ये एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट है जिसमें आपको ये बताया जाता है कि अगर आपको कोई भी सैंपल दिया जाए तो उस सैंपल के अंदर जो लोग प्रेजेंट है उनकी एनालिसिस कैसे की जाती है। अभी आप क्या कर रहे थे, अभी आप एक सैंपल के अंदर जो प्रोटॉन्स, न्यूट्रॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स या उनके एटम्स के जो नंबर्स हैं उनकी एनालिसिस कर रहे थे। अब आप क्या करने जा रहे हैं, अब जो आपके पास सैंपल है उसके अंदर जो एटम्स प्रेजेंट है अब उनके वेट्स के बारे में और उनकी परसेंटेजेस के बारे में एनालिसिस कर रहे हैं। अभी तक तो आप नंबर्स के बारे में एनालिसिस करते थे, अब आप उनके वेट्स के बारे में या तो सर बात तो एक ही है ना, कुछ कमाल तो है नहीं, बड़ी सीधी सी कहानी है कि सैंपल के इंफॉर्मेशन से इंडिविजुअल एटम्स की इंफॉर्मेशन तक कैसे पहुंचा जाता है। तो इसके लिए एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है जिसको हम याद करते हैं, जिसको हम जानते भी हैं कि अगर ए टू बी थ्री का एक मोल तो हम सब समझते हैं इस एक मोल A to be three के अंदर दो मोल ए के हैं और तीन मोल्स बी के हैं। बस ये एक बात है जो इस पूरे टॉपिक से रिलेटेड है, जिसके, जिसमें, जिसमें कोई खास बात नहीं। सर अगर आपको ए टू बी थ्री का एक मॉलिक्यूल बनाना है तो आपको दो एटम ए के चाहिए होंगे और तीन एटम बी के चाहिए होंगे। ए के दो एटम, बी के तीन एटम आपस में मिलकर ए टू बी थ्री का एक मॉलिक्यूल तैयार करेगा। यानी जितने भी मॉलिक्यूल आपको ए टू बी थ्री के बनाने हैं उसके डबल एटम्स ए के चाहिए और ट्रिपल एटम्स बी के चाहिए। तो अगर आपको ए टू बी थ्री का एक मोल बनाना है तो उसके दो मोल ए के चाहिए और तीन मोल बी के चाहिए। So in a molecule of A two B three, in one moles of A two B three you have two moles of A and three moles of B. समझ में आई बात? इसी को यूज करके आप परसेंटेज कैलकुलेशंस या किसी भी सैंपल के अंदर इंडिविजुअल एटम्स के वेट्स कैलकुलेट कर सकते हैं। देखो कैसे, और उसके लिए सब लोग इस बात को याद करेंगे या ध्यान रखेंगे कि कोई भी मॉलिक्यूलर सैंपल के अंदर इंडिविजुअल एटम्स की अगर एनालिसिस करनी हो, वेट एनालिसिस या परसेंटेज एनालिसिस, तो उस केस में आप सबसे पहले सैंपल के वेट से सैंपल के मोल्स कैलकुलेट कर लीजिएगा। और एक बार जब आपको सैंपल के मोल्स पता चल जाए तो उसके अंदर पड़े हुए इंडिविजुअल एटम्स के मोल्स अपने आप पता चल जाते हैं। और जैसे ही इंडिविजुअल एटम्स के मोल्स पता चलते हैं, आप इंडिविजुअल एटम का वेट या उनकी परसेंटेज भी आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं। कुछ समझ में आई बात? मैं बताता हूं, देखो कैसे। एक एग्जांपल ले लेते हैं। Find out the weight of carbon in 360 grams of glucose. चलिए ठीक है सर, बड़ा आसान है। 360 gram glucose, the weight of the sample is 360, ठीक है, बिल्कुल सही है। Weight of sample is 360 grams, ठीक। तो इसका मतलब ये हुआ मेरे पास ग्लूकोज का एक सैंपल है जिसके अंदर, आ, कार्बन पड़ा हुआ है, ये कार्बन है, इसके अंदर जो है ऑक्सीजन भी पड़ा हुआ है, इसके अंदर मान लीजिए ये ऑक्सीजन पड़ा हुआ है, ये इसके अंदर ऑक्सीजन भी है। तुम सब जानते हो ग्लूकोज में हाइड्रोजन भी होता है, तो इसके अंदर मान लीजिए ये हाइड्रोजन भी पड़ा हुआ है, ये हाइड्रोजन भी पड़ा हुआ है, तमाम। अब वो जानना चाहता है कि ये बताइए इस पूरे सैंपल में कितने हाइड्रोजन है, कितने का-, कार्बन है, कितने, अ, हमारे पास ऑक्सीजन है, जो भी हमसे पूछा जा रहा है। तो करना क्या होगा कि सर अभी हमारी बात हुई थी सैंपल के वेट से सबसे पहले सैंपल के मोल्स निकाल लेने चाहिए। यानी इस सैंपल में आप समझ रहे हैं इसके अंदर कार्बन भी है, इसके अंदर जो है, अ, ऑक्सीजन भी है, इसके अंदर हाइड्रोजन भी है। अब कितने कार्बन है, कितने हाइड्रोजन है, कितने ऑक्सीजन है इस ग्लूकोज के अंदर, जिसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला हम सब समझते हैं, this is C six H twelve O six. तो इस C six H twelve O six में कितने कार्बन, कितने हाइड्रोजन, कितने ऑक्सीजन। अरे सर कैसी बातें कर रहे हैं, कार्बन 6, हाइड्रोजन 12, ऑक्सीजन, ये तो एक मॉलिक्यूल के अंदर है ना, आपको क्या पता कि कितने मॉलिक्यूल है। तो सर इसका मतलब यही तो निकालना है कि मॉलिक्यूल कितने हैं। एक बार ये पता चल जाएगा मॉलिक्यूल कितने हैं तो उसके अंदर कार्बन, हाइड्रोजन, एटम कितने हैं, सब पता चल जाएगा। बस यही करना है। और वो मैं तुम्हें बता ही चुका हूं कि अगर आपके पास 360 ग्राम ग्लूकोज हो तो आप सबसे पहले मोल्स निकाल लीजिए सैंपल के। मोल्स ऑफ ग्लूकोज कितने आ जाएंगे, ग्लूकोज के मोल्स आ जाएंगे 360 divided by molecular weight of glucose, that is 2 moles. The molecular weight of glucose is 180, so the moles of the sample 2. If the, if you have 2 moles of glucose, अभी हमारी क्या बात हुई थी, A two B three का एक मोल तो A के दो, तो अगर ग्लूकोज के दो मोल, दो मोल C six H twelve O six, बताइए जरा कार्बन के 6 दूनी 12 मोल हैं, 12 मोल्स ऑफ कार्बन एटम, समझिए बात को।
इसी तरह से अगर हाइड्रोजन के निकालने हो तो 12 इंटू टू ट्वेंटी फोर मोल्स भाई साहब ऑफ हाइड्रोजन एटम्स। और इसी तरह से अगर ऑक्सीजन के निकालने हो तो 6 इंटू टू बारह मोल्स ऑफ ऑक्सीजन एटम्स। यानी एक बार आपको सैंपल का पता चल जाए तो आपको इंडिविजुअल एटम्स के नंबर पता चल जाएंगे। लेकिन सर मुझे ये बताइए, मुझे तो ये निकालना था कि कार्बन का वेट कितना है, तो चलिए वेट निकालते हैं। अरे भाई 12 मोल कार्बन का वेट नहीं निकाल पाओगे, अरे फिर तो सर सब हो ही जाएगा। यही तो बताना चाह रहे थे, या आपको सबसे पहले सैंपल का वेट दे दिया जाएगा, या सैंपल के बारे में इनडायरेक्ट या डायरेक्ट कोई भी इंफॉर्मेशन। मैं देखता हूं अभी यहां पर डायरेक्ट इंफॉर्मेशन है because the weight of the sample is given, that means moles. इतना तो पढ़े लिखे हो, वेट का मतलब मोल, अरे मतलब वेट से मोल निकल ही आएंगे। यानी कहने का मतलब अगर आपको वेट दे रखा है, हमें पता चल गया सर मोल दे रखे हैं, यानी आप मुझे डायरेक्ट या इनडायरेक्ट वे में मोल दे दीजिए। एक बार सैंपल के मोल मिल जाएंगे तो मैं घुस घुस कर इंडिविजुअल एटम्स के मोल्स निकाल लूंगा। वही ए टू बी थ्री के सिंपल कॉन्सेप्ट से, if A two B three is one then A will be two, B will be three. यानी सबस्क्रिप्ट से मल्टीप्लाई करके आप इंडिविजुअल एटम्स के मोल्स निकाल सकते हैं अगर आपको सैंपल के मोल मिल जाए तो। ठीक है, ये तो जैसे यहां पर आप आसानी से कार्बन का वेट निकाल सकते हैं। जब कार्बन के मोल आ जाएंगे तो कार्बन का वेट आ जाएगा। 12 मोल है तो 12 इंटू बारह, वन फोर्टी फोर ग्राम आपका कार्बन हो गया, वेट आ गया। इसी तरह से सबके वेट निकल आएंगे। चलिए और आगे, जैसे यहां पर भी देखिए वही का, का, काम आ रहा है। In a sample of C U S O four dot five H two O there are 10 moles of oxygen atom, यानी मेरे पास C U S O four dot five H two O के 10 मोल्स। अब अगर C U S O four dot five H two O के 10 मोल हैं तो आपसे पूछा जा रहा है बताइए हाइड्रोजन के कितने मोल्स हैं। अब सोचो C U S O four five H two O के 10 मोल के अंदर 10 मोल ऑक्सीजन है, यानी ऑक्सीजन की इंफॉर्मेशन दे रखी है और हाइड्रोजन की पूछी गई है। सेम सवाल है सर, ऑक्सीजन की इंफॉर्मेशन से सैंपल की इंफॉर्मेशन निकाल लेंगे और सैंपल की इंफॉर्मेशन से हाइड्रोजन की इंफॉर्मेशन निकाल लेंगे। कैसे? साफ दिखता है आपके हिसाब से ऑक्सीजन 4 और 5, 5 और 4 9, यानी इफ वी हैव, अगर होते 9 मोल्स ऑफ ऑक्सीजन एटम्स अगर होते, देन सैंपल हमारा 1 मोल होता है, नहीं होता। यानी अगर आपके पास ऑक्सीजन के 9 मोल होते, देखिए 4 यहां है 5 यहां है, यानी अगर मेरे पास ऑक्सीजन के 9 मोल होते तो सैंपल 1 मोल होता। ठीक है, अगर मेरे पास ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का 1 मोल होता, if we have 1 mole of oxygen atom, तो सैंपल कितना होता? तो सर सैंपल 1/9 होता। बिल्कुल सही, अब सैंपल 1/9 होता, लेकिन मेरे पास तो ऑक्सीजन के 10 मोल है, ये देखिए 10 मोल है हमारे पास सवाल में, तो, तो अगर सवाल में 10 मोल है तो सैंपल हमारा 10/9 होगा। ये भी बात सही है। आ गया सैंपल, सैंपल ही तो चाहिए था, खत्म हो गया sir. Now this sample is 10/9। अब बताइए क्या निकालना है। कॉपर के कितने? 10/9, सल्फर के कितने? 10/9, ऑक्सीजन के कितने? 10, हाइड्रोजन के कितने? 5 दूनी 10 इंटू 10/9। सो हाइड्रोजन के moles, so moles of hydrogen atoms कितने आ जाएंगे? वो आ जाएंगे ten by nine into ten, that is hundred by nine moles. लीजिए ये काम भी खत्म हो गया, हंड्रेड बाय नाइन मोल्स। यानी सैंपल की इंफॉर्मेशन से आप, आप, आप मुझे किसी भी तरह से सैंपल की इंफॉर्मेशन दे दीजिए, किसी भी फॉर्म में सैंपल की इंफॉर्मेशन दे दीजिए, मुझे जैसे ही सैंपल के मोल्स मिलेंगे मैं उसको फाइनली उसके अंदर पड़े हुए इंडिविजुअल एटम्स के मोल्स कैलकुलेट कर सकता हूं, मुझे उसमें कोई परेशानी नहीं, बहुत आसानी से काम किया जा सकता है। चलिए ये भी एक बात लिख लेते हैं जिस पर सवाल बन चुके हैं। A compound X having point four percent sulphur, the then determine the minimum molecular weight, then determine the minimum molecular mass of the compound X. बड़ा आसान, देखिए बड़ा आसान ये इसलिए है क्योंकि आ, हमको निकालना यह है कि एक कंपाउंड है, उस कंपाउंड का मिनिमम मॉलिक्यूलर वेट क्या है, तो मैं मान लेता हूं उसका मिनिमम मॉलिक्यूलर वेट एम है, एम मैंने मान लिया मिनिमम मॉलिक्यूलर वेट। अब इसमें है क्या कि इसमें वो कह रहा है क्योंकि मिनिमम मॉलिक्यूलर वेट की बात कर रहा है तो इसके अलावा कम से कम एक सल्फर तो आपको लेना पड़ेगा। मिनिमम मॉलिक्यूलर का वेट मतलब है वन सल्फर एटम, एक सल्फर एटम तो आपको अज्यूम करना ही, और एक सल्फर एटम का जो वेट होता है वो दे रखा है 32। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर मैं मिनिमम मॉलिक्यूलर वेट निकालना चाहता हूं तो इसका 0.4% सल्फर है, 0.4 बाई हंड्रेड ये सल्फर है, और सल्फर एक तो होगा ही होगा, और एक सल्फर का वेट 32 है, तो इसके अलावा एम की जो वैल्यू आ रही है वो आ रही है 3200 डिवाइडेड बाय 0.4, यानी ये जो मेरा मॉलिक्यूलर वेट निकल के आएगा this will be the minimum molecular weight. अब इसमें जरा समझो, अगर सल्फर के दो एटम्स प्रेजेंट होते तो क्या होता? तो अब हमें क्या पता सल्फर के कितने एटम्स हैं, यहां तो हमने नहीं बताया, लेकिन क्योंकि आपने मिनिमम मॉलिक्यूलर वेट का नाम लिया है इसलिए मैं सल्फर के एक एटम को अज्यूम, एक से कम तो नहीं हो सकता ना, तो यानी minimum molecular weight mean sulphur का एक एटम लेकर आपने सॉल्व कर दिया और आपका आंसर आ गया। अगर वो कहता कि भाई बताइए मॉलिक्यूलर वेट क्या है सल्फर के अगर दो एटम्स होते, तो अगर सल्फर के दो एटम्स होते तो ऐसे में आप इसी एम का 0.4% करके सल्फर के दो एटम्स का वेट रख देते, दैट इज 64, उससे एम निकल आता। यानी अगर मुझे सल्फर के एटम्स पता है, समझ लो बात को, अगर मुझे सल्फर के एटम्स पता है तो भी, और अगर मुझे मिनिमम मॉलिक्यूलर वेट निकालना है तो भी मैं आंसर निकाल दूंगा। समझो मेरी बात, क्यों? क्योंकि अगर सल्फर के एटम्स पता है तो अकॉर्डिंगली सल्फर का वेट यहां रख दीजिएगा, और अगर आपको नंबर ऑफ सल्फर एटम्स पता है तो भी आपका काम चल जाएगा, और मिनिमम मॉलिक्यूलर वेट निकालना है तो सर सल्फर का एक आदमी का वेट रख दीजिएगा, मिनिमम मतलब कम से कम एक सल्फर। लेकिन अगर ये दोनों ही नहीं पूछे गए, ना मिनिमम वेट पूछा गया ना उसने सल्फर के एटम दे रखे हैं, तो उस केस में आप अपना कोई भी आंसर टिक कर सकते हैं which will be integral multiple of this value. समझो, because in case of one sulphur the answer will be this, in case of two sulphur the answer will be double of this, in case of three sulphur answer will be triple of this. यानी वो अच्छा सवाल बनेगा जिसमें आपको मिनिमम मॉलिक्यूलर वेट नहीं पूछा जा रहा है, आपसे पूछा जा रहा है मुझे बताइए मॉलिक्यूलर वेट क्या निकल के आएगा। मैं आपको यह भी नहीं बताऊंगा कि सल्फर के कितने एटम्स हैं, मैं आपको यह भी नहीं पूछूंगा कि मिनिमम मॉलिक्यूलर वेट क्या है। तो आप अपने मन से आंसर क्या लिखेंगे, अगर सल्फर वन होता तो ये आंसर आता, अगर सल्फर दो होते, कुछ पता तो है नहीं, तो इसका डबल ट्रिपल, यानी हर उस आंसर को टिक किया जाएगा जो इस आंसर का इंटीग्रल मल्टीपल है। समझिए बात को, और ये फिर एक अच्छे JEE लेवल का सवाल बन जाएगा, क्योंकि ये पूछा ही नहीं गया। अब तक जो भी सवाल पूछे गए हैं वो मिनिमम मॉलिक्यूलर वेट को लेकर पूछे गए, या फिर सल्फर के इतने एटम्स हैं। अब बताइए आंसर क्या आएगा। सबसे अच्छा सवाल तो यह है कि ना आपको सल्फर के एटम्स का पता है, ना आपको मिनिमम मॉलिक्यूलर वेट का पूछा गया है। तो ऐसे में बेस्ट है, सल्फर का अगर एक एटम है तो यह आंसर है, दो एटम है तो यह आंसर है, तीन एटम है तो यह आंसर है। हर वो आंसर सही होगा जो उस मिनिमम मॉलिक्यूलर वेट का इंटीग्रल मल्टीपल है। तो अगर इस तरह के तीन ऑप्शन चार ऑप्शंस हैं तो आप अकॉर्डिंगली अपने आंसर को मैनेज करिएगा, क्योंकि एक आंसर सही नहीं होगा। यानी इस तरह के सवालों को भी ध्यान से ध्यान रखना, क्योंकि JEE में इस पर सवाल तो बन चुके हैं, लेकिन इस वाली कैटेगरी का सवाल नहीं पूछा कभी कि वो सिर्फ मॉलिक्यूलर वेट पूछ रहा है और बच्चा ये जानता है कि आंसर तो एक ही सही होगा, वो चारों सही तो नहीं हो सकते। तो जो समझदार होगा वो समझ जाएगा कि आंसर will be 1 2 3 4 चारों, ऐसा कोई ऑप्शन होगा ना ऑल करेक्ट ऐसे करके, तो सारे ऑप्शन सही हैं। क्यों? क्योंकि आ, हमें नंबर ऑफ सल्फर एटम्स भी नहीं दे रखे हैं और हमें मिनिमम मॉलिक्यूलर वेट के बारे में भी डिस्कशन नहीं किया गया। तो ऐसे में अपने आंसर को तुम उसी हिसाब से मैनेज करना। इस सवाल में क्योंकि मैंने मिनिमम मॉलिक्यूलर वेट का नाम लिया है इसलिए मैंने एक सल्फर का वेट रख दिया, खत्म। अगर यहां दो सल्फर एटम होते तो 64 रख देता। अगर किसी सवाल में मिनिमम मॉलिक्यूलर वेट नहीं दिया गया है और सल्फर के एटम्स भी नहीं दिए गए, तो आप एक सल्फर मानकर पहले आंसर निकालिएगा, एक एटम का वेट निकाल के आंसर निकालिएगा और वो सारे आंसर टिक कर दीजिएगा जो उसका इंटीग्रल मल्टीपल। क्लियर है वाली बात सबको समझ में आई? चलिए और आगे बढ़ते हैं, डिस्कस करेंगे। तो ये बड़ा आसान है कि कई ऐसे एटम्स होते हैं जिनके अलग-अलग आइसोटोप्स एग्जिस्ट करते हैं। अगर उनके अलग-अलग आइसोटोप्स एग्जिस्ट करते हैं तो उस एटम का एवरेज एटॉमिक या मीन एटॉमिक वेट ही हमें कैलकुलेट करना पड़ता है। तो तुम सब जानते हो कि कभी भी एवरेज एटॉमिक वेट कैलकुलेट करना हो तो उस एटम के परसेंटेज अबंडेंस को भी लेना पड़ता है और जिस आइसोटोप की आप बात कर रहे हैं उस आइसोटोप का एटॉमिक वेट भी लेना पड़ता है। तो यानी अगर आपको एवरेज एटॉमिक वेट निकालना है तो आपको इंडिविजुअल एटॉमिक वेट्स और उनकी इंडिविजुअल परसेंटेज अबंडेंस को यूज करके एनवायरनमेंट में कितने वो एग्जिस्ट करते हैं उसको यूज करके ही परसेंटेज एटॉमिक वेट या एवरेज एटॉमिक वेट कैलकुलेट करना पड़ता है। और उसका एक बड़ा सीधा सा फॉर्मूला है, किसी एक आइसोटोप की परसेंटेज इनटू उसका एटॉमिक मास प्लस दूसरे आइसोटोप की परसेंटेज इनटू उसका एटॉमिक मास, 100 से डिवाइड करके आप एवरेज एटॉमिक वेट कैलकुलेट कर सकते हैं। जैसे मैं एग्जांपल लूं तो एग्जांपल से समझ में आ जाएगा। जैसे मान लीजिए ये naturally occurring chlorine is 75% Cl, यानी कि क्लोरीन के बारे में क्या बताया जा रहा है कि you have two isotopes of chlorine, एक क्लोरीन 35 एंड एक क्लोरीन 37। 35 की जो परसेंटेज है वो 75% है अबंडेंस में, और नेचर में ये साहब हमारे बचे हुए 25% पाए जाते हैं। पूछा जा रहा है क्लोरीन का एवरेज एटॉमिक वेट क्या है, तो कैसे निकाले जाएंगे? Average atomic weight is equal to percentage abundance that is 75 into atomic weight that is 35 plus percentage abundance that is 25 multiplied by the atomic weight that is 37 upon 100। सर मस्त इसको सॉल्व कर लीजिए, आपके एक क्लोरीन का वेट एवरेज आ जाएगा 35.5, खत्म हो गया। यानी आपको परसेंटेज अबंडेंस निकालनी हो या परसेंटेज अबंडेंस दी हो, तो अगर परसेंटेज अबंडेंस दे रखी है तो एवरेज एटॉमिक वेट आ जाएगा, एवरेज एटॉमिक वेट दे रखा है तो परसेंटेज अबंडेंस आ जाएगी। वही एक्स और वाई मान के समझ लो बात को। तो ये एक इक्वेशन है, इस इक्वेशन में ये देकर ये या ये देकर ये निकाला जा सकता है, कैसे भी कर सकता है। लेकिन फॉर्मूला याद रखना है कि अगर आपको परसेंटेज अबंडेंस, अ, पता हो और आपको इंडिविजुअल एटम्स के एटॉमिक वेट पता हो तो आप एवरेज एटॉमिक वेट उस मॉलिक्यूल, उस एटम का निकाल सकते हैं, अ, इस इक्वेशन को यूज करके कि एवरेज एटॉमिक वेट इज एक एटम आइसोटोप का वेट इनटू उसकी परसेंटेज अबंडेंस प्लस दूसरे आइसोटोप का वेट इनटू उसकी percentage abundance, so on so on so on divided by 100। इसको सॉल्व करके जो भी एक नंबर निकल के आएगा that will be the average atomic weight of that atom, जो कि परसेंटेज अबंडेंस से भी लिंक होगा। समझ रहे हो बात को? चलिए दूसरी बात करते हैं। इसी तरह से अगर आपको एवरेज मॉलिक्यूलर वेट निकालना हो, किसी गैसियस सिस्टम का आपको एवरेज मॉलिक्यूलर वेट कैलकुलेट करना है वगैरह वगैरह, तो अगर आपको एवरेज मॉलिक्यूलर वेट कैलकुलेट करना है तो भी ये काम किया जा सकता है, क्योंकि एवरेज मॉलिक्यूलर वेट कैलकुलेट करने के लिए मुझे छोटी सी एक बात का ध्यान रखना है, वो क्या है कि अगर आप average molecular, uh, average molar mass अगर आप कैलकुलेट करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको उस इंडिविजुअल गैस के मोल फ्रैक्शंस की जरूरत पड़ेगी और उसके मॉलिक्यूलर वेट की जरूरत पड़ेगी। तो बिल्कुल सीधा फॉर्मूला है। मेरे हिसाब से हम एक बात को याद कर लेते हैं कि एवरेज या मीन मोलर मास अगर आप निकालना चाहते हैं, एवरेज मोलर मास अगर आप निकालना चाहते हैं तो it will be sigma M I X I, where M I is the molecular weight of ith component, ith component जो भी ith जो भी गैस पड़ी है, जो भी कुछ पड़ा है, and this x chi I is the mole fraction of ith component. खत्म हो गया। तो जैसे कुछ भी करना हो, यानी एक मॉलिक्यूलर वेट को मोल फ्रैक्शन से मल्टीप्लाई करेंगे, प्लस देखिए आपके सामने M one X one plus M two X two plus M three X three plus M three X four so on so on so on, खत्म। That is sigma M I X I. तो अगर मान लीजिए तीन गैसेस हैं, चार गैसेस हैं, जितनी भी गैसेस हैं, उनके एवरेज मॉलिक्यूलर वेट्स आपको पता, उनके, उनका एवरेज मॉलिक्यूलर वेट अगर आपको मिक्सचर का निकालना है तो उन सब की परसेंटेज, उन सब के मोल फ्रैक्शंस और उनके जो मॉलिक्यूलर वेट है उनसे मल्टीप्लाई करके जोड़ते चले जाइए, आपको मॉलिक्यूलर वेट एवरेज मिल जाएगा। जैसे ये आपके सामने है, मोलर कॉम्पोजिशन किसी पॉल्यूटेड एयर का दे रखा है, ऑक्सीजन की जो परसेंटेज दे रखी है वो 16 है और नाइट्रोजन की दे रखी है 80, अब कार्बन डाइऑक्साइड की 0.03 और सल्फर डाइऑक्साइड की, आ, पो-, पो-, आ, सॉरी 03 एंड 01। अब आपसे पूछा जा रहा है what is the vapour density of the, तो इसका अलावा मॉलिक्यूलर वेट चाहिए ना, एवरेज मॉलिक्यूलर वेट आपको चाहिए होगा, और एवरेज मॉलिक्यूलर वेट निकालने के लिए क्या करना चाहिए, एवरेज मॉलिक्यूलर वेट निकालने के लिए इसकी परसेंटेज इंटू इसका molecular weight, that means 16 into 32 plus 80 into nitrogen is 28 plus 3 into carbon dioxide that is 44 plus 1 into sulphur dioxide, sulphur dioxide कितना 64, और इन सबको आपने 100 से डिवाइड, 100 से डिवाइड क्यों कर रहे हैं? Because they are in percentages, हमें, हमें फ्रैक्शन चाहिए था, तो it will be 16 by 100, 80 by 100, 3 by 100, 1 by 100। So this will, तो ये जो भी निकल के आएगा this is, this will be the average molecular weight, ये एवरेज मॉलिक्यूलर वेट आएगा। लेकिन अगर आपको वेपर डेंसिटी चाहिए तो हम सब जानते हैं वेपर डेंसिटी जो होगी वो मॉलिक्यूलर वेट डिवाइडेड बाय 2 से निकाली जाएगी। तो एक बार जब मॉलिक्यूलर वेट आ जाएगा तो आप 2 से डिवाइड करके वेपर डेंसिटी भी कैलकुलेट कर सकते हैं। ये इंपॉर्टेंट है, इसका यूज आगे भी पड़ता है, मतलब एवरेज एटॉमिक वेट तो हम एक ही जगह देखते हैं, यहीं पर आएगा, बट एवरेज मॉलिक्यूलर वेट का इस्तेमाल आप गैशियस स्टेट में या फिर कहीं और जहां पर गैसेस का इन्वॉल्वमेंट है या गैसियस मिक्सचर का इन्वॉल्वमेंट है वहां पर देखने को मिल सकता है। तो सब लोग इस बात का ध्यान रखेंगे कि एवरेज मॉलिक्यूलर वेट जब भी आपको निकालना हो गैसियस मिक्सचर का या मिक्सचर का, तो उस केस में आप इंडिविजुअल गैस के मॉलिक्यूलर वेट को उसके मोल फ्रैक्शन से मल्टीप्लाई करके जोड़ते चले जाइए, जो भी वैल्यू निकल के आएगी that will be the average molecular weight. उसके बाद अगर डेंसिटी निकालनी वेपर डेंसिटी तो 2 से डिवाइड कर दीजिए। यहां पर परसेंटेजेस गिवन थी, मुझे मोल फ्रैक्शन चाहिए तो मैंने 16 बाई 100, 80, 100 नीचे आ जाएगा, कॉमन आ जाएगा, तो this will be the finally average molecular weight of the system. Clear है? चलिए और आगे बढ़ते हैं। बचता है हमारे पास करने के लिए and that is quantitative analysis. तो ये मेन पोर्शन है, तुम सब जानते हो, जिसको क्वांटिटेटिव एनालिसिस कहा जाता है, जिसमें रिएक्शंस की क्वांटिटेटिव एनालिसिस की जाती है कि कौन कितना बना, कौन कितना बचा। और उसके लिए फिर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो समझ में आता है that is the concept of limiting reagent. यानी अगर मुझे लिमिटिंग रिएजेंट का आइडिया लग जाए तो मैं किसी भी केमिकल रिएक्शन की क्वांटिटेटिव एनालिसिस आसानी से कर सकता हूं। तो अगर मुझे लिमिटिंग रिएजेंट का आइडिया हो तो क्वांटिटेटिव एनालिसिस करने के लिए ज्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। तो मुझे जो इंपॉर्टेंट समझ में आती है यहां पर वो है क्वांटिटेटिव एनालिसिस करनी है, और उस क्वांटिटेटिव एनालिसिस के लिए एक बैलेंस केमिकल इक्वेशन का होना जरूरी है, और उस बैलेंस केमिकल इक्वेशन को एनालाइज करना आना चाहिए, और उस एनालिसिस से ही आप फाइनली रिएक्शन की क्वांटिटेटिव एनालिसिस कर सकते हैं। तो वो एनालिसिस करनी हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, समझिए। चलिए, जब इसके बारे में इतनी बात कर ली है तो अब हम क्वांटिटेटिव एनालिसिस के बारे में भी अब बात खत्म कर ही देते हैं। और ये एक बेसिक इंफॉर्मेशन है, mole concept का एक्चुअली पर्पस भी यही है कि आपको किसी केमिकल रिएक्शन की क्वांटिटेटिव एनालिसिस करनी है, लेकिन इसके लिए जो रिक्वायरमेंट है मेरे ख्याल से तुम सब समझते हो, इसकी रिक्वायरमेंट एक केमिकल इक्वेशन है, और सबसे बड़ी बात है उसकी बैलेंस केमिकल इक्वेशन है। यानी अगर मेरे पास कोई बैलेंस केमिकल इक्वेशन होगी तो मैं उस केमिकल इक्वेशन की क्वांटिटेटिव एनालिसिस कर सकता हूं, कितना प्रोडक्ट बच जाएगा, कितना प्रोडक्ट बन जाएगा, कौन रिएक्टेंट बचेगा, कितना बचेगा, ये जो क्वांटिटी वाइज एनालिसिस है वो आप इसके थ्रू करते हैं। तो इसमें एक छोटा सा एक टर्म आता है जो मैंने पहले भी अभी बोला आपको, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है लिमिटिंग रिएजेंट। तो मैं उसी के बारे में सबसे पहले डिस्कशन करता हूं कि जब मेरे पास एक से ज्यादा रिएक्टेंट्स इन्वॉल्व होते हैं तो आप एनालिसिस कैसे करते हैं। आप फटाफट इसको एक बार रिवाइज कर लीजिए कि मान लीजिए मेरे पास एक केमिकल रिएक्शन है two A plus three B is.
It gives 4C. Suppose this is a, a balanced chemical equation, और इस बैलेंस केमिकल इक्वेशन की अगर मुझे एनालिसिस करनी है तो मैं सबसे पहला केस बना रहा हूं कि आपके पास मान लीजिए ए के दो मोल हैं और बाजार में आपको ए के तीन, बी के तीन मोल मिल रहे हैं। यानी मुझे इससे मतलब नहीं है कि आपको कितने ए और कितने बी आपको मिले, मुझे इससे मतलब है कि आपकी जो रिएक्शन है वो क्या कहती है। रिएक्शन ये कहती है कि ए के दो मोल बी के तीन मोल्स के साथ जुड़कर सी के चार मोल बनाएंगे। और मुझे लगता है तुम सब इस बात को जानते हो, मैं इसी चीज को फटाफट एक बार रिवाइज कर लेता हूं कि सबसे पहले आपको लिमिटिंग रिएजेंट प्रिडिक्ट करना पड़ेगा और उसके बाद एनालिसिस करनी पड़ेगी और उसके लिए रिएक्शन को एक बार पढ़ना सीखना पड़ेगा। और रिएक्शन को पढ़ने का तरीका क्या है कि अगर ये एक बैलेंस केमिकल इक्वेशन है तो ए के दो मोल बी के तीन मोल के साथ जोड़ेंगे तो सी के चार मोल बनेंगे। यानी अगर आप ए के दो मोल खत्म करना चाहते हैं तो आपको बी के तीन मोल चाहिए, या आप बी के तीन मोल खत्म करना चाहते हैं तो आपको ए के दो मोल चाहिए, तब जाके सी के चार मोल बनेंगे। ये तो रिएक्शन कहती, लेकिन अब आपको मार्केट में ए कितना मिला और बी कितना मिला ये डिपेंड करता है। भाई अब मार्केट गए, मुझे ए के दो मोल मिल गए, बहुत बढ़िया, बी के तीन मोल मिल गए, ये भी बहुत बढ़िया। तो इसका मतलब ये हुआ अगर ए के दो मोल और बी के तीन मोल आपने लिए तो सी कितना बनेगा, ये एनालिसिस करने के लिए आपको सबसे पहले इस केमिकल इक्वेशन को पढ़ना पड़ता है। तो और जैसे ही आप इस रिएक्शन को पढ़ेंगे आपको आइडिया लग जाएगा कि प्रोडक्ट की एनालिसिस कैसे की जाएगी। ये रिएक्शन क्या कहती है, अगर ए के दो हो तो वो बी के तीन मोल के साथ जुड़ेंगे तो सी के चार बनेंगे। और मार्केट में ए के कितने मिले, दो मिले, बी के कितने मिले, तीन मिले। अरे ये तो बहुत बढ़िया हो गया सर, ए के दो बी के तीन के साथ जुड़कर सी के चार ही बनाएंगे। यानी ये तो कंफर्म हो गया कि इस केस में अगर आपको सी के मोल्स की रिक्वायरमेंट है तो जो सी के मोल्स बनेंगे वो फोर मोल बनेंगे। अच्छा, अब अगर कोई ये कहे कि भाई मुझे ये और बता दीजिए कि इनमें जो है लिमिटिंग रिएजेंट कौन है, ये कैसे निकालेंगे, तो यार ये बड़ा क्लियर है सर, इसमें दोनों ही लिमिटिंग रिएजेंट है और दोनों के दोनों खत्म हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि सर ए के दो मोल को बी के तीन मोल खत्म कर देंगे तो इसका मतलब बी के तीन भी खत्म हो जाएंगे, ए के दो भी खत्म हो जाएंगे और अल्टीमेटली कोई नहीं बचेगा। तो इसका मतलब ये हुआ एनालिसिस में इस केस में दोनों ही हमारे लिमिटिंग रिएजेंट है। फाइनली सारे रिएक्टेंट्स फिनिश हो जाएंगे और आपको सीधे सीधे प्रोडक्ट मिलेगा चार मोल। अच्छा, अब ऐसा भी तो हो सकता था कि एक केस ऐसा बनाया जाए जिसमें आप ये बोले, मान लीजिए हम दूसरा केस लेते हैं, केस टू। केस टू ये कह रहा है कि मेरे पास ए के दो मोल हैं और मेरे पास बी के भी दो मोल। अब आपको ये बताना है कि सी कितना बनेगा। नाउ सी की एनालिसिस करनी। अब अगर आपको सी की एनालिसिस करनी है तो कैसे की जाएगी? बड़ा आसान है सर। अगर ए के आपको दो मोल दे रखे हैं, बी के दो मोल दे रखे हैं। अब कुछ बच्चों को ये डाउट होता है कि अगर ए के दो मोल हैं तो बी के दो मोल क्यों ले रखे हैं, बी के तो तीन मोल चाहिए। अरे भाई मार्केट में बी के तीन मोल नहीं है तो जितने मिले मैं ले आया, यानी ए के दो ले आया, बी के दो ले आया। अब रिएक्शन ये कहती है कि अगर आपको ए के दो खत्म करने तो आपको बी के तीन मोल चाहिए।
मुझे मेरे पास ए के दो मोल, और अगर इन दो मोल्स को खत्म करना है तो आपको बी के थ्री मोल्स की रिक्वायरमेंट है, जबकि आपके पास बी के सिर्फ कितने मोल्स हैं, दो मोल्स। इसका मतलब है सर बी आपने कम लिया। अगर आप पूरा ए खत्म करना चाहते हैं तो बी आपने कम लिया है। इसका मतलब इस पूरे प्रोसेस में ए पूरा खत्म नहीं होगा, क्योंकि ए पूरा खत्म करने के लिए बी के थ्री मोल्स की रिक्वायरमेंट है, and since you have only two moles of B, so ultimately A will be in excess and B will be a limiting reagent. यानी ये कंफर्म हो गया कि जो मेरा बी होने वाला है ये बी ही मेरा लिमिटिंग रिएजेंट है, और साथ ही साथ जो ए है वो मेरा एक्सेस रिएजेंट है। ए बच जाएगा, बी खत्म हो जाएगा, और बी खत्म होने के बाद जो सी की एनालिसिस होगी वो लिमिटिंग रिएजेंट ही करके देगा, और वो लिमिटिंग रिएजेंट, और उसका रीजन भी है, प्रोडक्ट कैसे बन रहा है, प्रोडक्ट तब बन रहा है जब ए और बी आपस में रिएक्ट कर रहे हैं। तो ए आएगा, बी आएगा, प्रोडक्ट बनेगा, ए आएगा, बी आएगा, प्रोडक्ट बनेगा। ए तो आएगा लेकिन बी नहीं आएगा, तो प्रोडक्ट नहीं बनेगा। इसका मतलब प्रोडक्ट कब तक बनेगा? प्रोडक्ट तब तक बनेगा जब तक बी था। What was B? B was limiting reagent. So ultimately product की एनालिसिस कौन करके देगा? Limiting reagent. तो मैंने सबसे पहले लिमिटिंग रिएजेंट से पूछा कि भैया मुझे बताइए कि आप एक जो प्रोडक्ट बनाएंगे वो कितना बनाएंगे। तो लिमिटिंग रिएजेंट क्या बोलेगा? लिमिटिंग रिएजेंट बोलेगा अगर मेरे तीन मोल्स होते तो आपके फोर मोल्स बनते, तीन मोल्स बी के अगर होते तो चार मोल सी के बनते, बिल्कुल सही है। अगर मेरा एक मोल होता तो सी के फोर बाई थ्री मोल बनते, लेकिन मेरे तो मार्केट में दो मोल थे, तो अगर मेरे दो मोल थे तो फाइनली मेरे four by three into two that is eight by three moles बनेंगे। इसका मतलब सी के एनालिसिस अगर आपने की तो क्या निकल के आई? एट बाई थ्री मोल। समझिए। अच्छा, अब इस पूरे प्रोसेस में बच कौन गया? सर इस केस में ए बच गया, ए एक्सेस रिएजेंट है, क्योंकि ए को कंज्यूम करने के लिए बी उतना था ही नहीं। तो अगर ए बच गया तो इस ए की एनालिसिस कैसे करेंगे? Now the analysis, this is the analysis of product. यानी ये जो हमने पहला केस बनाया है this is analysis of product, यानी ये तो प्रोडक्ट के एनालिसिस। अब अगर आपको अब, अब लेफ्ट अमाउंट जो एक्सेस रिएजेंट है उसकी एनालिसिस करनी हो, एनालिसिस ऑफ एक्सेस रिएजेंट अगर आपको करनी हो तो कैसे करेंगे? सर वो कौन बताएगा एक्सेस रिएजेंट की एनालिसिस? वो भी सर आपको लिमिटिंग रिएजेंट बताएगा। समझिए बात को, लिमिटिंग रिएजेंट जब तक है तब तक ए कंज्यूम हो रहा है, जैसे ही वो खत्म होगा ए का कंजम्पशन बंद हो जाएगा। इसका मतलब ये हुआ जितना भी ए कंज्यूम हुआ वो कौन बताएगा? सर वो लिमिटिंग रिएजेंट बताएगा। और लिमिटिंग रिएजेंट से अगर मैं पूछूं कि कितना एक्सेस रिएजेंट बच गया तो वो क्या जवाब देगा कि मैं जब तक था तब तक मैंने ए को इतना कंज्यूम कर लिया था, बचा कितना है वो आप अपने आप निकाल लीजिएगा। तो that means अगर मुझे कंजम्पशन पता चल जाए तो बी के ए के इनिशियल अमाउंट में से माइनस करके मैं ए का लेफ्ट अमाउंट कैलकुलेट कर सकता हूं। और ये चीज मुझे लिमिटिंग रिएजेंट बताने जा रहा है। और वो क्या बोलेगा कि अगर मैं तीन होता तो मैं ए के दो मोल कंज्यूम कर लेता, यानी थ्री मोल्स ऑफ बी अगर होते तो ये कंज्यूम करते हैं टू moles of A. अगर एक मोल होता बी का तो कितना कंजम्पशन होता? तो कंजम्पशन होता टू बाय थ्री मोल्स। लेकिन बी के तो दो मोल्स हैं, अगर दो मोल्स हैं तो कंजम्पशन कितना होगा? फोर बाय थ्री मोल्स। लेकिन बी के लिए कितने, ए के लिए कितने गए थे? दो मोल, कंज्यूम कितने हुए? फोर बाई थ्री। तो इसका मतलब यह हुआ एक्सेस रिएजेंट जिसको आप ए कह रहे हैं, this left amount will be equal to initial amount of A, initial A minus consumed A, initial A minus consumed A, और वो कंज्यूम्ड ए कितने आएंगे? Minus consumed A. Initial amount कितना है? टू, कंजम्पशन कितना है? फोर बाई थ्री, तो बचा कितना? टू बाई थ्री मोल। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि अगर आपको लेफ्ट अमाउंट कैलकुलेट करना है तो वो left amount two by three moles बचेंगे, जो प्रोडक्ट बनेगा वो एट बाई थ्री बनेगा। यानी इस तरह से आप ये एनालिसिस कर सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ इस पूरी एनालिसिस में जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट लग रहा है वो क्या लग रहा है? इस पूरी एनालिसिस में सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट लग रहा है कि आपको लिमिटिंग रिएजेंट निकालना आना चाहिए। अब वो लिमिटिंग रिएजेंट निकालने का सही और आसान तरीका क्या है उसके बारे में बात करते हैं। जब कभी भी लिमिटिंग रिएजेंट कैलकुलेट करना हो तो मुझे, तुम्हें याद होगा सब लोगों को, जब कभी भी लिमिटिंग रिएजेंट कैलकुलेट करना हो तो करते क्या है, मान लीजिए two A plus B plus three C gives four D, ये एक रिएक्शन। अब ए के मोल्स जो दे रखे हैं वो कितने कितने मोल दे रखे हैं? ए के मोल दे रखे हैं फाइव मोल्स, बी के मोल दे रखे हैं सिक्स मोल, सी के मोल दे रखे हैं सेवन मोल, और आपसे पूछा जा रहा है डी के कितने मोल बनेंगे, ये सवाल आ गया। ठीक, अब आप खुद सोचिए जरा, अगर ए के मोल्स दे रखे हैं, बी के मोल्स दे रखे हैं, सी के मोल्स दे रखे हैं और आपको डी के मोल्स कैलकुलेट करने हैं तो सबसे पहले क्या निकालते थे याद करो, लिमिटिंग रिएजेंट। अब वो लिमिटिंग रिएजेंट निकालने का आसान तरीका यह है कि सबसे पहले आप कॉपी के कोने में जाइए और वहां पर यह चेक कर लीजिए कि इन तीनों में लिमिटिंग रिएजेंट कौन सा है, और लिमिटिंग रिएजेंट होगा कौन। सर लिमिटिंग रिएजेंट निकालने का तरीका है कि गिवन मोल्स को उसकी स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट से डिवाइड करिए, and this is the balance chemical equation. So इसका मतलब यह हुआ कि अगर आपको मोल्स को स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट से डिवाइड करिए और मोल्स को स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट से डिवाइड करके जो भी सबसे छोटा नंबर आए उसी को आप लिमिटिंग रिएजेंट मान लीजिए। यानी मोल्स कितने हैं ए के, सर फाइव, और उसका स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट कितना है टू, बी के मोल्स कितने हैं सिक्स, उसका स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट कितना है वन, सी के मोल्स कितने हैं सेवन, उसका स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट कितना है थ्री, और इन तीनों में जो सबसे छोटा नंबर निकल के आए आप उसको लिमिटिंग रिएजेंट मान लीजिए। और इसमें साफ दिखाई दे रहा है कि इन तीनों में जो सबसे छोटा नंबर निकल के आ रहा है वो सेवन बाई थ्री आ रहा है। इसका मतलब ये हुआ अगर सेवन बाई थ्री सबसे छोटा नंबर है तो यही मेरा लिमिटिंग रिएजेंट होना चाहिए, और अगर ये लिमिटिंग रिएजेंट है तो आपने सी को लिमिटिंग रिएजेंट माना, और जैसे ही आपने सी को लिमिटिंग रिएजेंट माना आपने सारी एनालिसिस सी से करके दे दी, बात खत्म। अब बताइए डी कितना बनेगा? अरे सर अब तो बड़ा आसान हो गया, डी की एनालिसिस करनी है तो सी से पूछना है, क्या बोलेगा? तीन मोल अगर मेरे होते तो मैं डी के चार मोल बनाता, बात समझ रहे हो? अगर मेरा एक मोल होता तो मैं डी के फोर बाई थ्री मोल्स बनाता, लेकिन मेरे तो मार्केट में सेवन मोल्स थे, तो अगर मेरे सेवन मोल्स हैं तो मैं आपके four by three into seven that is twenty eight by three moles form करूंगा, और ये मेरा फाइनल आंसर होगा। बड़ी आसानी से आप प्रोडक्ट की एनालिसिस कर पा रहे हैं। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि अगर आपको आप इस चीज का आइडिया लग जाए कि आ, मेरे पास जो भी आ, चीज है, जो भी रिएक्शन है, उनमें जो भी रिएक्टेंट्स का इन्वॉल्वमेंट है, उसमें कौन सा लिमिटिंग रिएजेंट है, तो जो भी कुछ पूछना है आपको लिमिटिंग रिएजेंट से पूछना है और सारे आंसर वो सही निकाल के दे देगा। चलिए फटाफट एक आध एग्जाम्पल से इसको समझने की कोशिश करते हैं। ये देखिए बड़ी आसान क्वांटिटेटिव एनालिसिस का सवाल है, साफ साफ बोल रहा है कि भाई इस रिएक्शन में ये ये बैलेंस, ये ये हमारे पास नेट रिएक्शन है। सबसे पहले क्या तरीका बताया गया है सर? सबसे पहले तो आपको इस रिएक्शन को बैलेंस करना पड़ेगा। तो आपने सबसे पहले इस रिएक्शन को बैलेंस कर लिया, ये ये आपकी रिएक्शन हो गई बैलेंस। चलिए ठीक है, अब क्या करेंगे सर? अब बैलेंस करने के बाद जो है आपको रिएक्शन की एनालिसिस करनी है, तो आपको यह समझ में आना चाहिए कि दो मोल N2O5 की हीटिंग करने से चार मोल NO2 बनते हैं और एक मोल O2 का बनता है। आप बताइए सवाल क्या कहता है? सवाल यह कहता है कि N2O5 का सैंपल है जिसने 1.6 ग्राम O2 प्रोड्यूस की, बताइए NO2 कितना बनेगा? ओफो, ये तो बड़ा आसान सवाल है। 1.6 ग्राम O2 का प्रोडक्शन है, इसका मतलब मोल्स कितने बने? मोल्स ऑफ O2 कितने बने? 1.6 डिवाइडेड बाय 32, ये मोल बने O2 के। अगर O2 के मोल पता चल गए तो NO2 के मोल उसके फोर टाइम्स होंगे, तो ये भी खत्म हो गया। मोल्स ऑफ NO2 कितने बने होंगे? Moles of NO2 according to balance chemical equation, अगर मेरा एक मोल बनता है तो आपके चार मोल बनेंगे, अगर मेरे इतने बने तो आपके 1.6 डिवाइडेड बाय 32 इंटू चार मोल बनेंगे, और इन मोल्स को आप वेट में कन्वर्ट कर सकते हैं। So weight of NO2 formed कितना आ जाएगा? Weight of NO2 formed is equal to 1.6 divided by 32 into 4 into molecular weight of NO2, और molecular weight of NO2 कितना निकल के आ जाएगा? 46. So ultimately this will be the weight of NO2 form. बिल्कुल आसान एकदम, कुछ नहीं करना, सिंपल एनालिसिस। लेकिन इस केस में आपने लिमिटिंग रिएजेंट वाली बात क्यों नहीं की? क्योंकि सर एक ही आदमी है ना, एक आदमी है तो वही डिकम्पोज करेगा, तो लिमिटिंग रिएजेंट के लिए तो दो लोगों का या दो से ज्यादा लोगों का इन्वॉल्वमेंट है, इसलिए लिमिटिंग रिएजेंट की कोई बात यहां निकल के नहीं आती। जब कभी भी किसी रिएक्शन में एक से ज्यादा रिएक्टेंट्स इन्वॉल्व होंगे उस केस में आप लिमिटिंग रिएजेंट से आ, सवाल को प्रोसीड करेंगे। चलिए और आगे बढ़ लेते हैं। देखिए ये सवाल क्या कह रहा है, in a certain operation 358 grams of TiCl4 are reacted with 96 gram of magnesium. मैं बिल्कुल डिटेल में नहीं जाना चाह रहा हूं, आपके सामने बिल्कुल सही सीधा सीधा सवाल लिखा है। TiCl4 जो है वो मैग्नीशियम से रिएक्ट कर रहा है, साफ समझ में आता है कि मैग्नीशियम क्लोरीन को पकड़ लेगा और टाइटेनियम को फ्री कर देगा। अगर आपको लगता है ये बैलेंस केमिकल इक्वेशन है तो ठीक, नहीं तो आप इसको बैलेंस कर लीजिए। Now this is a balance chemical equation. अब इस बैलेंस केमिकल इक्वेशन के अकॉर्डिंगली अगर टाइटेनियम 32 ग्राम बना तो क्या बता सकते हैं कि इस प्रोसेस में परसेंटेज यील्ड कितनी है टाइटेनियम की? मैंने कहा यार ये क्या होता है परसेंटेज यील्ड, मैं बताता हूं। एक तो ये कि आपका टाइटेनियम बनना कितना चाहिए, और एक ये जो बना कितना, समझ रहे हैं, यानी एक्चुअली कितना बना वो तो सवाल वाला बता रहा है, आप अपने हिसाब से बताइए टाइटेनियम कितना बनेगा, हम उससे यील्ड निकाल लेंगे कि भाई बनना इतना चाहिए था, बन इतना रहा है, सो यील्ड विल बी जितना बना डिवाइडेड बाय जितना बनना चाहिए इंटू हंड्रेड। यानी अगर मुझे परसेंटेज यील्ड कैलकुलेट करनी हो तो मैं परसेंटेज यील्ड बने हुए और जितना बनना चाहिए उन दोनों की मदद से ये कैलकुलेट कर सकता हूं। मैं अभी देखता हूं, ठीक। अब ये बताइए बनना कितना चाहिए था, बनना चाहिए था 358 ग्राम TiCl4 ले रखा है, तो अगर 358 ग्राम TiCl4 है तो TiCl4 के सबसे पहले आप मोल्स कैलकुलेट कर लीजिए। सर मोल्स निकालना बड़ा आसान है, टाइटेनियम 48 होता है और Cl4 हमारा 142 होगा, तो यानी कि 142 और 48 ये मिला के हो गया हमारा, अ, 190। सर इसका मतलब ये हुआ TiCl4 का जो मॉलिक्यूलर वेट है, आ, वो देखने से लग रहा है हमारा, आ, 190, तो इसका मतलब ये आ गए आपके मोल्स, ठीक है। अच्छा, मैग्नीशियम के मोल कितने दे रखे हैं? मैग्नीशियम 96 ग्राम, 96 ग्राम का मतलब है 96 बाई 24 मोल्स। अब आप इन दोनों में लिमिटिंग रिएजेंट निकालिए, क्योंकि टाइटेनियम की एनालिसिस करनी है तो लिमिटिंग रिएजेंट का पता होना चाहिए, और इन दोनों में लिमिटिंग रिएजेंट साफ समझ में आता है सर, कोने में जाके पता चल जाएगा। This moles divided by stoichiometric coefficient and this moles divided by stoichiometric coefficient. Sir साफ समझ में आता है जो लिमिटिंग रिएजेंट निकल के आ रहा है वो इन दोनों में, आ, कौन सा निकल के आ रहा है भाई? आ, इसको ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा फोर, फोर बाई टू, टू आ रहा है, और ये टू से छोटा है ना, ये टू से छोटा, so that means this will be the limiting reagent. तो मेरा ये वाला आदमी लिमिटिंग रिएजेंट बन गया, और जैसे ही आदमी मेरा लिमिटिंग रिएजेंट बना, टाइटेनियम के एनालिसिस इसी से कर लेंगे। कैसे? अगर मेरा एक मोल तो तुम्हारे भी एक मोल, मेरे इतने मोल तो तुम्हारे भी इतने मोल। इसका मतलब ये हुआ मोल्स ऑफ टाइटेनियम कितने बने, फटाफट लिख देते हैं, मोल्स ऑफ टाइटेनियम जो बने वो बने 358 डिवाइडेड बाय 190 मोल्स। अगर वेट निकालना हो तो वेट कितना बनेगा, वेट ऑफ टाइटेनियम जो बनना चाहिए था वो है 358 डिवाइडेड बाय 190 इंटू मॉलिक एटॉमिक वेट ऑफ टाइटेनियम, इतना बनना चाहिए था। वो कह रहा है कैसी बातें कर रहे हो, इतना बनना चाहिए था, होगा, लेकिन बना तो सिर्फ 32 है। तो परसेंटेज निकालने के लिए कि एक्चुअल प्रोसेस की जो यील्ड है दैट शुड बी एक्चुअली जो बना, actual yield divided by theoretical yield, theoretical यानी जितना बनना चाहिए था वो इंटू हंड्रेड, बस खत्म हो गया। सर एक्चुअल यील्ड आपने 32 बता रखी है, एक्चुअली ये बनना चाहिए था, बना कितना वो नहीं, एक्चुअली नीचे वाला बनना चाहिए था, एक्चुअल यील्ड इज, uh, 32, थ्योरेटिकली इतना बनना चाहिए था, तो it should be 358 divided by 190 into 48 into 100। आप परसेंटेज कैलकुलेट कर सकते हैं इसको सॉल्व करके, ये कुछ 35.838 के आसपास परसेंटेज निकल आती है।
समझो, यानी मेरे कहने का मतलब है ये बड़ा सीधा सा केस है, हम इसको ज्यादा डिटेल में लेके नहीं जा रहे हैं, सीधी सीधी बात कर रहे हैं। अगर आपको कभी भी क्वांटिटेटिव एनालिसिस करनी हो तो क्वांटिटेटिव एनालिसिस के लिए आपको सबसे पहले एक बैलेंस केमिकल इक्वेशन का होना जरूरी है, और जैसे ही आपको वो बैलेंस केमिकल इक्वेशन मिलती है आप उस बैलेंस केमिकल इक्वेशन से सबसे पहले लिमिटिंग रिएजेंट प्रिडिक्ट करते हैं और लिमिटिंग रिएजेंट को पकड़कर प्रोडक्ट की एनालिसिस या एक्सेस रिएजेंट की एनालिसिस की जा सकती है। क्लियर है? चलिए अब इसी में सेकंड पोर्शन पर आते हैं, जो इसका नेक्स्ट पोर्शन जिसकी एनालिसिस करनी है हमें, and the next portion is concentration terms. चलिए सबसे पहले हम अब कंसंट्रेशन टर्म्स की बात करते हैं, जो इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन, यानी इस पूरे माइंड मैप में जो अब तक आपने किया वो क्या-क्या किया। इस पूरे माइंड मैप में सबसे पहले आपने फर्स्ट कैटेगरी को डिस्कस किया, जिसमें आपने, अ, वाई मैप के थ्रू, अ, सिंपल कैलकुलेशंस मोल्स की, मॉलिक्यूल्स की, वॉल्यूम की, प्रोटॉन्स की, इलेक्ट्रॉन्स की, न्यूट्रॉन्स की, न्यूक्लियॉन्स की, अ, वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स की, एक ही एनालिसिस की। सेकंड पोर्शन निकल के आता है कॉम्पोजिशन से रिलेटेड, कि आप किसी सैंपल के अंदर पड़े हुए, अ, एटम्स या उनके, अ, उनके अंदर के वेट्स, उन एटम्स की परसेंटेजेस के बारे में एनालिसिस कैसे करते हैं। जो तीसरी कैटेगरी निकल के आती है वो आती है फाइनली हमारे पास क्वांटिटेटिव एनालिसिस की, जिसके बारे में अभी हमने बात की थी। और जो चौथी कैटेगरी जो इंपॉर्टेंट है वो आती है कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स की। तो यानी mole concept का ये आखिरी पोर्शन जो कॉन्सेंट्रेशन टर्म है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। इसमें क्या डिस्कशन करनी है, कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स तुम्हें सबको पता है सॉल्यूशंस के लिए डिफाइन किया जाता है, और मेनली जो कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स हैं उनमें molarity, molality, percentage weight by weight, mole fraction, percentage weight by volume and volume by volume percentage इसको यूज करना होता है। ठीक, तो अगर मैं सबसे पहले जानता हूं इस बात को कि अगर मैं मोलारिटी की बात करूं तो हम सब जानते हैं मोलारिटी को डिफाइन करने के लिए जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, सब लोग इस बात को मानेंगे कि मोलारिटी के लिए जो फॉर्मूला हम लोग ने डिराइव किया था that was moles of solute divided by volume of solution, volume of solution in litres. Sir ये मोलारिटी को डिफाइन किया गया था, लेकिन मैं फिर वही बोलूंगा, इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट हमारे लिए क्या है, इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट यह है कि जब कभी भी आपको सल्यूट के मोल्स निकालने हो, मोल्स ऑफ सल्यूट निकालने हो, तो आप मोलारिटी को, मोलारिटी को मल्टीप्लाई कर दें वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन से, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशंस इन लीटर्स। यानी अगर आपको कभी भी सॉल्यूट के मोल्स कैलकुलेट करने हो तो वॉल्यूम को मोलारिटी से मल्टीप्लाई करके सॉल्यूट के मोल्स कैलकुलेट किए जा सकते हैं। इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट बात क्या है, इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर मेरे पास कोई भी, अ, सॉल्यूशन दिया जाए जिसकी मोलारिटी ए है, सपोज वी हैव, ये पहला पॉइंट हो गया जो डेफिनेशन से रिलेटेड, ये हमारा दूसरा पॉइंट हो गया, और तीसरा पॉइंट यह है कि अगर मान लो मुझे ए मोलर कोई भी एक सॉल्यूशन दे दिया जाए, KOH solution.
तो इस ए मोलर KOH सॉल्यूशन को डिफाइन कैसे किया जाता है? देखो, अगर मैंने ए मोलर KOH सॉल्यूशन ले रखा है तो तुम्हें पता थोड़ी ना चलेगा कि उस ए मोलर KOH सॉल्यूशन में KOH कितना है और वॉल्यूम सॉल्यूशन का वॉल्यूम कितना है, क्योंकि मैं तो आपको सिर्फ ये बोल रहा हूं कि मेरे पास ए मोलर KOH सॉल्यूशन है बस। तो आप करते क्या है कि जब आपको कभी भी कोई सॉल्यूशन की मोलारिटी गिवन हो तो आप उस सॉल्यूशन को डिफाइन कर लेते हैं। डिफाइन कैसे करते हैं? A moles of KOH, A moles of KOH dissolved in, dissolved in 1 litre, that is 1000 ml solution. यानी आप कम से कम उस सॉल्यूशन को खुद से डिफाइन कर देते हैं कि अगर आपके पास ए मोलर KOH सॉल्यूशन है तो इसका यह मतलब है कि आपके अंदर KOH के यानी सॉल्यूट के ए मोल्स डिसॉल्व होंगे 1 लीटर के अंदर। यानी अगर आप 1 लीटर हैं तो उसमें ए होगा, अगर आप 2 लीटर हैं तो उसमें टू ए होगा, अगर आप आधा लीटर हैं तो उसमें ए बाई टू होगा। यानी मैंने अपनी तरफ से अपना एक सोल्यूशन डिफाइन कर लिया कि भाई अगर मेरा सोल्यूशन 1 लीटर है तो उसमें KOH या सोल्यूट के मोल्स ए मोल्स होंगे। ऐसे डिफाइन, डिफाइन करने से एक फायदा है, आप ध्यान से देखिए, ऐसा डिफाइन करने से यह फायदा है कि आपको एक तो KOH यानी सोल्यूट के मोल्स पता चल जाते हैं और एक आपको सोल्यूशन का वॉल्यूम पता चल जाता है जो कि आपको नहीं पता है। समझिए, आपको सवाल में सिर्फ यह दे रखा है, इसको देखकर आप कभी प्रिडिक्ट नहीं कर सकते कि सोल्यूट के कितने मोल्स हैं और सोल्यूशन का वॉल्यूम कितना है। लेकिन आपने जरूर इसको डिफाइन जब किया तब आपको यह समझ में आया कि भाई ऐसा मेरा ये सोल्यूशन है, इस सोल्यूशन में KOH के ए मोल होंगे लेकिन वॉल्यूम फिर 1 लीटर होगा। अब आप इस सोल्यूशन से आगे की कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स को भी कैलकुलेट कर सकते हैं। अब मैं आता हूं दूसरे कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स में। पहले सारे कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स की डेफिनेशन फटाफट रिवाइज करते हैं और उसके बाद इनके इंटरकन्वर्जन के बारे में बात करते हैं, सारी चीजें आसान हो जाएंगी। चलिए फटाफट दूसरे, अ, कॉन्सेंट्रेशन टर्म की बात करते हैं। दूसरा जो कॉन्सेंट्रेशन टर्म आता है हम सब जानते हैं, the second concentration term is molality. अगर मैं मोलालिटी की बात करूं तो सारी दुनिया जानती है मोलालिटी को कैसे डिफाइन करते हैं। पहला पॉइंट मोलालिटी के लिए क्या निकल के आया, मोलालिटी का मतलब है molality is equal to moles of solute, moles of solute divided by weight of solvent in kg. एक तो ये डेफिनेशन हो गई, ठीक है। दूसरी बात क्या है, इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट बात क्या है कि अगर आप मोलालिटी को वेट ऑफ सॉल्वेंट से मल्टीप्लाई कर दें, यानी molality multiplied by weight of solvent in KG, तो आपको क्या मिल जाएगा, आपको मोल्स ऑफ सॉल्यूट मिल जाएंगे। यानी मोल्स ऑफ सॉल्यूट निकालने का यह भी एक तरीका दिखता है। और तीसरी इंपॉर्टेंट बात, अगर मेरे पास कोई सॉल्यूशन बी मोलल सॉल्यूशन हो, suppose B molal H two S O four solution है, तो ऐसे में इसको डिफाइन करने का तरीका यह है, आपको तो पता नहीं कि सॉल्यूट के कितने मोल हैं और सॉल्यूशन का सॉल्वेंट का वेट कितना है, लेकिन आप इसको देखकर अपना एक सॉल्यूशन डिफाइन कर सकते हैं। और वो कैसे डिफाइन करेंगे, B moles H two S O four के, B moles of H two S O four वो डिसॉल्व्ड हैं Dissolved in 1 kg, that is 1000 gram solvent में। यानी ऐसा करने से आप देखिए आपको क्या फायदा हुआ। ऐसा करने से फायदा यह हुआ कि आपको तो पता नहीं था, बट आपने अपने सोल्यूशन में सोल्यूट के मोल और सॉल्वेंट का वेट डिफाइन कर दिया। यानी एटलीस्ट ऐसे डिफाइन करने से आपको सोल्यूट के भी मोल पता चल गए और सॉल्वेंट का भी वेट पता चल गया। लेकिन ये आपका, ये आपका सोल्यूशन है। लेकिन सर सोल्यूशन के अमाउंट से कॉन्सेंट्रेशन पे तो कोई फर्क नहीं पड़ता, तो इसका मतलब जो चीजें मैं अपने सोल्यूशंस के लिए डिफाइन करने जा रहा हूं वही चीज उस सवाल वाले सोल्यूशन के लिए भी एप्लीकेबल होगी, क्योंकि हम लोग एक ही बड़े से टैंक से निकल कर आए हैं और एक बड़े से टैंक से निकल के आने वाले सोल्यूशंस के अमाउंट कम ज्यादा करने से कंसंट्रेशंस पर फर्क नहीं पड़ता। तो भले ही आपने ये B molal H two S O four solution दिया हो, मैंने अपना एक B molal H two S O four solution define किया कि एक किलो सॉल्वेंट में B moles H two S O four के डिसॉल्व है, ये मेरा सोल्यूशन है। अब आपको जो डिफाइन करना है अपने सोल्यूशन के लिए निकालते जाइए और वो सारे आंसर इसके लिए भी एप्लीकेबल होंगे। क्यों? क्योंकि हम दोनों एक ही टैंक से निकल कर आए हैं और एक ही टैंक से निकल के आने वाले सोल्यूशंस के अमाउंट को कम ज्यादा करने से कंसंट्रेशन टर्म्स पर कोई फर्क नहीं पड़ता। नेक्स्ट पोर्शन पे आते हैं। जो नेक्स्ट पॉइंट आता है वो आता है कंसंट्रेशन टर्म्स में, and that is, uh, mole fraction. और तुम सब जानते हो मोल फ्रैक्शंस को डिफाइन करना बहुत ही ज्यादा आसान है। एक सोल्यूशन के अंदर अगर आपके N1 solute के मोल्स हों और N2 solvent के मोल्स हों तो आप मोल फ्रैक्शन को बड़ी आसानी से डिफाइन कर सकते हैं। अगर आपको सॉल्यूट का मोल फ्रैक्शन निकालना हो तो moles of solute divided by moles of solute plus moles of solvent से निकाला जा सकता है। समझो बात को। और यह भी कंफर्म है कि अगर आप वन माइनस सॉल्यूट का मोल फ्रैक्शन कर दें तो आपको सॉल्वेंट का मोल फ्रैक्शन मिल जाएगा, क्योंकि दोनों के मोल फ्रैक्शंस का सम तो हमेशा वन ही होता है। समझिए। लेकिन सर इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात क्या है? सर ये तो एक सवाल है ही, इसके सवाल बनते हैं सर, हम फॉर्मूला लगा कर ये काम कर देते हैं। इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि अगर आपको किसी सोल्यूशन का मोल फ्रैक्शन सोल्यूट या सॉल्वेंट का दिया जाए तो आप अपना सोल्यूशन कैसे डिफाइन करते हैं। तुम समझो, मैं, मेरा कॉन्सेंट्रेशन यहां पर सारा का सारा यह है कि मैं तुम्हें यह बताऊं कि तुम अपना सोल्यूशन जब कोई कॉन्सेंट्रेशन प्रोवाइड हो तो तुम उस कॉन्सेंट्रेशन का अपना सोल्यूशन कैसे डिफाइन करते हो, ताकि तुम इंटर कन्वर्जन के सवाल जो jee में सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं उसमें कभी गड़बड़ ना करो। यानी अगर मोलालिटी गिवन हो तो कैसे एक्सप्लेन करेंगे, अभी मैंने बताया मोलारिटी गिवन हो तो कैसे एक्सप्लेन करेंगे, मोल फ्रैक्शन अगर गिवन हो तो कैसे एक्सप्लेन करेंगे। जैसे मान लीजिए यहीं पर मेंशन कर लेते हैं पॉइंट के तौर पर कि मान लीजिए वन बाय, कुछ भी ले लेते हैं, seventeen is the mole fraction of urea, मान लीजिए ऐसे ले लेते हैं, इन इट्स एक्वस सॉल्यूशन। मान लीजिए ये, ये, ये डेफ-, डिफ-, एक सोल्यूशन है यूरिया का एक्वस सोल्यूशन, वो कह रहा है उसमें यूरिया का जो mole fraction one by twenty, one by seventeen.
आपको तो कुछ पता नहीं यूरिया कितना है, पानी कितना है, मुझे कुछ नहीं पता, लेकिन आप अपना एक सोल्यूशन डिफाइन करिए जिसमें सब कुछ पता है। कैसे? अब जब कभी भी मोल फ्रैक्शन दिया जाए तो अपना सोल्यूशन कैसे डिफाइन करते हैं, सब लोग इसको याद रखेंगे। वन बाय सेवनटीन का मतलब है one upon one plus sixteen, बात खत्म। समझिए बात को। इससे फायदा क्या हुआ? इससे फायदा ये हुआ, since it is mole fraction of urea, so it will be moles of urea divided by moles of urea plus moles of water. क्या तुम्हें देखकर, अपने सोल्यूशन को देखकर यह नहीं पता चल रहा है कि कितने यूरिया के मोल हैं और कितने वाटर के मोल्स हैं? जरा ध्यान से देखिए सर, यूरिया के मोल अगर आप चाहते हैं तो वो वन हो जाएंगे और वाटर के मोल्स अगर आप चाहते हैं तो वो सिक्सटीन हो जाएंगे। यानी इस सोल्यूशन को डिफाइन करने से आपको यह पता चल गया कि यूरिया के मोल्स वन है, ये आपके सोल्यूशन के अंदर है, और पानी के मोल्स सिक्सटीन। जैसे ही ये बात पता चली, अब आप कोई भी कंसंट्रेशन टर्म अपने हिसाब से कैलकुलेट कर सकते हैं with the help of this analysis. यानी कहने का मतलब यह हुआ, जब कभी भी कोई सोल्यूशन गिवन और उसकी कॉन्सेंट्रेशन टर्म गिवन हो तो आप फटाफट उसकी कॉन्सेंट्रेशन को अपनी लैंग्वेज में डिफाइन करिए और उस लैंग्वेज में डिफाइन करने के बाद उनके इंटर कन्वर्जेंस को आसानी से आप अंजाम दे सकते हैं। बस आपको इस चीज का ध्यान देना पड़ेगा कि वो कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स आप डिफाइन कैसे कर रहे हैं, यह हमें पता होना चाहिए। समझ में आई बात? चलिए और आगे फटाक से बात करते हैं। इसी में एक और कॉन्सेंट्रेशन टर्म को भी एक्सप्लेन कर लेते हैं, and that is percentage calculations. Percentage calculations की अगर आप बात करें तो परसेंटेज कैलकुलेशंस में हम सबसे पहले परसेंटेज वेट बाय वेट की बात करते हैं, और हम सब जानते हैं परसेंटेज वेट बाय वेट का मतलब है weight of weight of solute in grams divided by weight of solution in grams into hundred. This is percentage weight by weight. मजे की बात क्या है सर, इस ये तो एक सवाल बन ही सकता है सर, सल्यूट का वेट दे रखा है, सॉल्वेंट का वेट दे रखा है, परसेंटेज वेट बाय वेट निकालो, तो सल्यूट के वेट में सॉल्वेंट सॉल्यूट ऐड करके सोल्यूशन का वेट निकाल लेंगे सर, यहां फॉर्मूले पुट कर देंगे, आंसर आ जाएगा। ये तो एक कैटेगरी है ही, लेकिन सर फिर वही है कि अगर आपको किसी सोल्यूशन में percentage weight by weight given हो तो आप अपना सोल्यूशन कैसे डिफाइन करेंगे, तो वो फिर एक इंपॉर्टेंट है, उसको भी इस बात को इस तरह से नोट कर लेते हैं और ये पॉइंट बना के नोट कर लेते हैं। वो ये है कि अगर मान लीजिए मुझे a percent weight by weight कोई भी सोल्यूशन ले लेते हैं, आप मान लीजिए ग्लूकोज सोल्यूशन ले रखा है, अगर मुझे ये सोल्यूशन दे रखा है तो आप इसको कैसे डिफाइन करेंगे according to the formula? If it is a percent तो मेरा सोल्यूशन ये कहता है a gram of glucose, a gram glucose के, ए ग्राम ग्लूकोज के डिसॉल्व्ड हैं dissolved in 100 gram solution. बस आप देखिए आपके इस सोल्यूशन को डिफाइन करते ही आपको क्या-क्या पता चल गया। सर इसको डिफाइन करते ही मुझे सबसे पहले यह पता चल गया कि ग्लूकोज का वेट कितना है और मुझे यह पता चल गया कि सोल्यूशन का वेट कितना है। अगर आपको सोल्यूट के वेट पता चल जाए और आपको सोल्यूशन का वेट पता चल जाए तो सॉल्वेंट का वेट भी पता चल जाएगा, दोनों को माइनस करके। अरे वाह सर, सब लोगों के वेट पता चल गए, मोल्स पता चल गए, हम कोई और कॉन्सेंट्रेशन टर्म निकाल सकते हैं जिनमें इन लोगों की जरूरत पड़ती। आप समझिए, मैं अभी एग्जाम्पल लेता हूं। यानी मैं ये बताना चाह रहा हूं कि आपके लिए ये फॉर्मूले तो इंपॉर्टेंट थे ही, आपके लिए ज्यादा जरूरी है इसको इंटरप्रेट कैसे करेंगे। और मैं इस माइंड मैप के थ्रू भले ही थोड़ा सा, अ, एनालिसिस ज्यादा, अ, बात हो रही है हमारी, बट इस माइंड मैप के थ्रू आपको ये बताना चाह रहा हूं कि आप इन चीजों पे ज्यादा कॉन्सेंट्रेट करिएगा, इस चीज को अपने माइंड पर जरूर रखिएगा, क्योंकि जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पोर्शन है वो यही है कि इंटर कन्वर्जन्स पर सवाल पूछे जाते हैं। यानी नेक्स्ट पोर्शन की अगर बात करें तो इसी में हमारे पास सेकंड, अ, कॉन्सेंट्रेशन टर्म भी आ सकता है, और जो second con-, uh, second next concentration term है that is percentage weight by volume. और मेरे ख्याल से सब लोग इसको एग्री करेंगे, बिल्कुल ऊपर वाले के हिसाब से अगर देखें तो this is weight of solute in grams divided by volume of solution in ml into 100। Sir ये आपका परसेंटेज वेट बाय वॉल्यूम होगा। सवाल इस तरह से भी पूछा जा सकता है, और नहीं तो इंपॉर्टेंट पोर्शन क्या है कि अगर आपके पास कोई सोल्यूशन पर B percent weight by volume, uh, urea solution suppose दिया जाए तो आप इस सोल्यूशन को अपने सोल्यूशन से कैसे, अ, रिप्लेस करेंगे। तो if it is B percent weight by volume solution तो the representation will be B gram of urea dissolved in, dissolved in 100 ml solution. आप देखिए क्या-क्या पता चल गया। जैसे ही आप अपना सोल्यूशन डिफाइन करते हैं आपको क्या-क्या पता चल जाएगा। सर इसमें देखिए मुझे एक तो बी ग्राम यूरिया यानी यूरिया का वेट पता चल गया, इससे यूरिया का मोल आ जाएंगे, और साथ ही साथ सोल्यूशन का वॉल्यूम पता चल गया। यानी मोल्स ऑफ सोल्यूट और वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन को यूज करके मैं कोई और कॉन्सेंट्रेशन टर्म निकाल सकता हूं। मेरे ख्याल से तुम समझ रहे होगे, मोलैरिटी निकाल सकता हूं। यानी अगर मुझे कोई सोल्यूशन दिया जाए और उसकी कोई कॉन्सेंट्रेशन टर्म डिफाइन करके दे दी जाए तो मैं उस कॉन्सेंट्रेशन टर्म को किसी और कॉन्सेंट्रेशन टर्म में कन्वर्ट कर सकता हूं, और यह काम सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट समझा जा सकता है। यानी इसी में मान लीजिए मैं एक और कॉन्सेंट्रेशन टर्म चलिए यहीं डिफाइन कर दूं, and that is percentage volume by volume. और साफ समझ रहे होगे इस बार भी अगर वॉल्यूम बाय वॉल्यूम को डिफाइन करा जाए तो कैसे आएगा, this is volume of solute. और तुम समझ रहे होगे ये तभी, अ, काम आने वाला है ये वाला कॉन्सेंट्रेशन टर्म जब आपका सल्यूट भी लिक्विड फेज में हो। यानी सल्यूट भी अगर लिक्विड है तो उसके वॉल्यूम की बात कर सकते हैं। It is volume, volume of solute and this is volume of solution in ML into 100। ये आपका परसेंटेज वेट बाय वॉल्यूम का केस बनेगा। यानी जो इंपॉर्टेंट समझ में आ रहा, और ये वाला केस तब काम आएगा जब आपका सोल्यूशन भी, सोल्यूट भी हमारा, अ, लिक्विड फेज में होगा, क्योंकि अगर सोल्यूट भी लिक्विड फेज में होगा तो उसका वॉल्यूम कंसीडर किया जा सकता है। यानी ये जो कंसंट्रेशन टर्म्स हैं, ये कंसंट्रेशन टर्म्स इंपॉर्टेंट हैं। आपको किसी भी सोल्यूशन का कोई कंसंट्रेशन टर्म अगर गिवन हो तो आप उस कंसंट्रेशन टर्म को एक्सप्लेन करना जानते हो और आप उस कंसंट्रेशन टर्म का को कैलकुलेट करना जानते हो। ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पोर्शन। मैं एक सवाल से इस बात को समझाने की कोशिश कर रहा हूं और वो आप आसानी से समझा भी जा सकता है, एंड दैट इज, मान लीजिए ये ले लेते हैं। चलिए इस एक छोटी सी बात से मैं अपनी बात को, अ, खत्म करूंगा। एक सवाल जिसके अंदर सब कुछ ले लेते हैं, मान लीजिए, अ, ऐसे ही ले लेते हैं। क्या है, आप फाइंड आउट दी, बल्कि इसको ऐसे लिखते हैं, mole fraction of urea in its aqueous solution is 1 by 31. If the density of solution is 1.1 gram per ml, then find out, क्या क्या निकालते हैं? सबसे पहले निकालते हैं मोलालिटी, फिर निकालते हैं मोल फ्रैक्शन, सॉरी, फिर निकालते हैं परसेंटेज वेट बाय वेट, फिर निकालते हैं मोलैरिटी, और फिर चौथा concentrate, concentration term weight by volume. ये चारों चीजें हमें कैलकुलेट करनी। चलिए एक बार करके देखते हैं एक मिनट के अंदर कैसे। Sir mole fraction of urea in its aqueous solution is 1 by 31। आपने क्या बताया था? क्या ये इंटरकन्वर्जन का सवाल है? हाँ सर, इस कॉन्सेंट्रेशन टर्म को आपको बाकी सारी कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स में कन्वर्ट करना है। आपने बताया था जब कभी भी इंटरकन्वर्जन का सवाल आता है, याद करो, तो आपको इस कॉन्सेंट्रेशन टर्म को ब्रेक करके लिखना पड़ेगा। तो सबसे पहले क्या बताया गया था? 1 बाय 31 को ब्रेक करके कैसे लिखा जाएगा मोल फ्रैक्शन के टर्म्स में? This is 1 upon 1 plus 30। क्या पता चला? 1 अपॉन 1 प्लस 30 लिखते ही आपको यूरिया के मोल पता चल गए और आपको वाटर के मोल पता चल गए। अब जो करना है करते रहिए, खत्म हो गया सवाल। यानी this will be the moles of urea and this is moles of water. अब आपको जो करना है आप कर सकते हैं। आपको यूरिया के मोल्स पता चल गए, आपको वाटर के मोल्स पता चल गए। अगर आपको यूरिया के मोल पता चल गए तो आप मोलालिटी निकालते वक्त क्या रखना चाहते हैं? Moles of urea divided by weight of H2O in KG. याद है यही मोलालिटी का फॉर्मूला है। मोल्स ऑफ यूरिया कितने हैं सर, वो तो आपने अपने सोल्यूशन के लिए वन डिफाइन कर लिए, और वेट ऑफ H2O कैसे आएगा सर, दे, दे आर मोल्स, तो वेट आ जाएगा 540 केजी में कन्वर्ट करेंगे तो 1000 से डिवाइड करेंगे वो ऊपर चला जाएगा। दिस इज 50 बाय 27 मोलल। एक आंसर खत्म। फिर वो कह रहा है परसेंटेज वेट बाय वेट निकालिए, वो भी निकालते हैं। वेट ऑफ सल्यूट सर वो तो बड़ा आसान है, एक मोल यूरिया है तो इसका मतलब 60 ग्राम है, divided by weight of solution sir 60 plus 540 600 gram into 100। बड़े मजे से ये 10% वेट बाय वेट आ जाएगा। समझो बात को, मोलारिटी कैलकुलेट करेंगे तो moles of solute, moles of solute कितने हैं वो तो वन मान लिए, divided by volume of solution. Volume of solution कैसे निकल के आएगा सर, 600 ग्राम तो सोल्यूशन का वेट था, डेंसिटी 1.1 है तो वॉल्यूम कितना आ जाएगा 600 डिवाइडेड बाय 1.1, लेकिन ये एमएल में आएगा सर, इसको 1000 से मल्टीप्लाई करेंगे, now this will be 11 by 6 molar, ये हमारी मोलारिटी आ जाएगी। और परसेंटेज वेट बाय वॉल्यूम निकालेंगे तो weight of urea that is 60 gram, volume of solution अभी निकाल लिया 600 डिवाइडेड बाय 1.1 इंटू 100, इसको सॉल्व करेंगे तो ये 11% वेट बाय वॉल्यूम देखने को मिलेगा। सब लोग इस चीज को समझने की कोशिश करें और ये निहायत ही आसान है, समझिए। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि इंटर कन्वर्जन्स जो हैं उसके लिए सिर्फ एक चीज इंपॉर्टेंट है और वो है आपको जो जो कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स आपको पता है आप उन सारे कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स को एक्सप्लेन करना सीख लीजिए, और एक बार वो एक्सप्लेन हो जाएंगे तो आप आसानी से उनको इंटर कन्वर्ट कर सकते हैं, क्योंकि जैसे ही आप उसको एक्सप्लेन करते हैं आपको बहुत सारी चीजें अपने सोल्यूशन के बारे में क्लियर हो जाती हैं। आपको सिर्फ वन बाई थर्टी वन दिया था, लेकिन आपने जैसे ही इसको एक्सप्लेन किया आपको यूरिया के भी मोल पता चल गए और वाटर के भी मोल पता चल गए। अब जब दो लोगों के मोल पता चल गए तो दोनों का वेट आ जाएगा, सोल्यूशन का वेट आ जाएगा, डेंसिटी दे रखी है, सोल्यूशन का वॉल्यूम आ जाएगा, जैसे तैसे जो कन्वर्ट करना है वो सब कन्वर्ट किया जा सकता है। यानी with the help of that definition of that concentration term आप किसी भी एक कॉन्सेंट्रेशन टर्म को दूसरी कॉन्सेंट्रेशन टर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। मेरा सजेशन है इसके पीछे जो फॉर्मूले इन्वॉल्व हैं कि इस कन्वर्जन को उसमें करें, उन फॉर्मूलों से ज्यादा बेटर है कि आप इसको करने का सही तरीका ही सीख लें। समझ में आ रही बात? तो मेरा सजेशन है सब लोग इस पूरे चैप्टर को अगर मैं एक मिन-, एक मिनट के अंदर समराइज करूं तो मुझे लगता है इसके कुल मिला के चार पांच मेजर पोर्शंस हैं जो अभी हम लोग ने लिखे थे, जिसमें सबसे पहले आपने एनालिसिस की थी जिसमें मॉलिक्यूल्स, मोल्स वगैरह की इन तमाम चीजों की एनालिसिस थी। उसके बाद आपने किसी भी सैंपल के अंदर इंडिविजुअल एटम्स की परसेंटेजेस या उनके वेट्स के एनालिसिस के बारे में बात की थी। उसके बाद आपने क्वांटिटेटिव एनालिसिस से रिलेटेड कुछ डिस्कशन किए थे जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसको एक्चुअली mole concept कहा जाता है। और साथ ही साथ इसके अलावा आपने कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स की बातें की हैं जो इस चैप्टर के मेन पॉइंट्स को कवर करते हैं। यानी इन सब के साथ ही आप इस पूरे चैप्टर को रिवाइज कर सकते हैं, कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करें। मेरे हिसाब से हम इतना ही आ, कोशिश करते हैं, इसी इतना ही करने की कोशिश करते हैं और इसको आप आसानी से आ, एक बार पूरा रिवाइज कर लें, आप कुछ कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लें। मुझे लगता है mole concept में JEE लेवल पर इसी तरह के सवाल देखने को मिलते हैं, इससे अलग सवाल देखने को नहीं मिलते हैं। चलिए ऑल the best मेरी तरफ से, thank you, thank you so much.